जितनी हमलावर समाजवादी पार्टी है बीजेपी के साथ, उतने हमलावर आप नहीं है। चुनाव बिल्कुल नजदीक है, अब प्रियंका गांधी बिल्कुल एक्टिव मोड में नजर आ रही हैं। थोड़ा सा पहले कर देते तो शायद कुछ हो सकता था। अरविंद केजरीवाल जी इससे पहले आईआरएस अधिकारी थे या किसी बिजली विभाग में कोई और पद में कार्यरत थे? ये बिजली कहां से मुफ्त बांटते रहते हैं आप झोला लेकर? पूर्व सांसद जी और जो पूर्व विधायक हैं, इनके बीच की जो लड़ाई है वो जनता के सामने है। जनता क्या समझे? व्यापारी वर्ग परेशान है, लोगों की रोजी रोटी तक आपने छीन ली, उनका रोजगार छीन लिया। क्या आप ऐसा क्यों नहीं करते कि जिन जिन को आपने नौकरियां दी हैं उनको दस्तावेजों को आप सार्वजनिक कर दीजिए, उनके नाम के साथ और क्या नौकरी मिली, किस पद के साथ?
किसान ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, शिक्षा मित्रों ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, बेरोजगारी को लेकर नौजवानों ने आत्महत्या करी नहीं करी।
कृषि कानूनों को लेकर थोड़ी सी हवाबाती बन रही थी आपकी, थोड़ा टेम्पो हाई हो रहा था, लेकिन कृषि कानूनों को तो वापस ले लिया उन्होंने। अब जो रहा सहा था वो भी चल बसा, अब क्या करेंगे? चाय नाश्ता बहुत चलता है आप लोगों का साथ में, तो एन वक्त पे साथ तो नहीं आ जाएंगे। आपको तब याद नहीं आती जो जौनपुर में एक विधवा के बच्चे मर जाते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, क्यों? भूख की वजह से, खाने को रोटी नहीं थी, वो आपको नहीं दिखता।
वो असली किसान थे जो कुचले गए थे, बताइए मुझे।
तब नकली किसान है तो कुचल देंगे। होली दिवाली का त्योहार हिंदू बड़े धूमधाम से मनाते हैं, ईद का त्योहार मुसलमान बड़े धूमधाम से मनाते हैं, एक क्रिसमस का त्योहार है जिसको ईसाई बड़े धूमधाम से मनाते हैं, गुरु नानक पर्व हो उसको सिख बड़े धूमधाम से मनाते हैं। लेकिन देश की जो आत्मा है, जिस हिसाब से देश चलता है, लोकतंत्र, लोकतंत्र का भी एक त्योहार है और लोकतंत्र के त्योहार के पहले की जो कड़ियां हैं वो इस वक्त चल रही हैं, रस्में निभाई जा रही हैं और धीरे धीरे चीजें आगे बढ़ती जाएंगी। 2022 में uttar pradesh में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में हम जगह जगह जाकर टटोलने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर दरअसल माहौल कितना गर्म है, माहौल क्या है और माहौल में कौन गर्दिश में है, कौन सी पार्टी जो है चमत्कार करने वाली है। और चमत्कार को क्योंकि नमस्कार है तो इसको हम जांचने परखने की कोशिश में लगातार मशगूल हैं। अब मशगूल हैं तो हम चलते चलते अब निकल आए बदायूं में। बदायूं सांस्कृतिक तौर पर और ऐतिहासिक तौर पर काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये तपोस्थली है भगवान परशुराम की, ऐसा लोगों ने बताया। रजिया सुल्तान पहली महिला शासक थी, उनकी ये जन्मस्थली है। इसके साथ ही हजरत निजामुद्दीन औलिया साहब की भी ये जन्मस्थली है। हम अब यहाँ आ चुके हैं, यहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि 2022 को लेकर माहौल क्या है और माहौल में जो पार्टियां हैं वो हमारे सामने, उनके जो प्रतिनिधि हैं वो मौजूद हैं, पार्टियों के नेता मौजूद हैं, इसके साथ ही साथ जनता मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं। कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। माहौल गर्म है, ये कार्यक्रम है। मैं Kavendra Chauhan हूं और News World India का ये खास शो है। ऐसे में कार्यक्रम शुरू करेंगे, उससे पहले नेताओं से आपका परिचय करा देते हैं। सबसे पहले मेरे साथ है राजीव कुमार गुप्ता जी, सत्तारूढ़ पार्टी से हैं, जिलाध्यक्ष आप बीजेपी के। आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। इसके साथ ही मेरे साथ है हेमेंद्र गौतम जी, आप बहुजन समाज पार्टी से जिलाध्यक्ष, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
इसके साथ ही मेरे साथ ओमकार सिंह जी भी हैं, आप कांग्रेस से हैं, जिलाध्यक्ष हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। इसके साथ ही मेरे साथ भूदेव सिंह जी भी हैं, आप आम आदमी पार्टी से जिलाध्यक्ष हैं, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। फरहत अली साहब हैं, नगर अध्यक्ष हैं समाजवादी पार्टी से, आपका भी कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। सवालों की झड़ी लगेगी और फिर कार्यक्रम में एक फुलझड़ी सी बनेगी। सबसे पहले जिलाध्यक्ष साहब आपके पास आऊंगा, क्योंकि सत्ता की जो चाबी है वो आपके पास है, जो रथ है वो आप लेकर घूम रहे हैं। सबसे पहले कार्यक्रम में एक एक कमेंट चलेगा, एक एक वर्जन चलेगा, फिर हम जनता के पास आएंगे और बाकी लोगों के पास आएंगे। सब अपनी अपनी कोई भी अगर आशंका है, कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है, उसको नेताओं के सामने रखिएगा। सबसे पहले आपसे सवाल मेरा यह है कि आप वो जवाब दीजिए कि आपको लगता हो कि आपकी पार्टी ने यहाँ वो काम कर दिया जो बाकी किसी के करने की बस की नहीं थी और कोई सक्षम नहीं था, आपने कर दिया और आपको इस बात को लेकर फख्र महसूस होता है। एक काम बताइएगा।
भारतीय जनता पार्टी ने पूरे जनपद में विकास की लहर बहाई है, तो निश्चित तौर पर हम ये कह सकते हैं हमारी इस समय छः विधानसभा में पांच विधानसभाएं हैं और 2022 में हम छः विधानसभाएं जीतने जा रहे हैं, ये पक्की बात है।
ठीक है, एक काम बता दीजिएगा, आपको लगता हो कि ये बड़ा फख्र होता है आपको, ये काम हमने अच्छा किया जनता के लिए।
बहुत अनेकों अनेक एथेनॉल प्लांट, कई सौ करोड़ रुपए का एथेनॉल प्लांट, पीएसी की महिला बटालियन एक 600 करोड़ रुपए का बिजली घर, एक नहीं अनेकों अनेक काम, कई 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 सौ करोड़ के कई अनेकों अनेक परियोजनाएं इस जिले के लिए हमारी प्रदेश की सरकार ने, मोदी जी की सरकार ने दी है।
ठीक है, सवाल मैं आगे करूंगा आपसे, आगे बढ़ेंगे, मुद्दों पर भी आएंगे, मुद्दों पर भी चर्चा होगी। समाजवादी पार्टी आप मेरे साथ हैं, ये बताइएगा, इनसे काम पूछा तो ये कह रहे हैं कि विकास की झड़ी लगी हुई है, हर जगह हमारा ही बोलबाला है, पिछली दफा पांच थी, इस बार छह लाने वाले हैं, ऊपर से नीचे तक सारे पदों पर हम ही पदस्थापित होने वाले हैं। ऐसे में आप कहां अपने आप को आंक रहे हैं?
सबसे बड़ी बात यह है कि समाजवादी पार्टी के जो पिछला 12 से 17 तक का टेन्योर था, उसमें जो विकास हुए हैं, जो ज़मीन पे दिख रहा है वो वही विकास दिख रहा है। आप देखिए बदायूं की स्थिति आज की तारीख में इतनी ख़राब है, बदायूं शहर में देखिए, जहाँ से जाएंगे आप धूल में नहा जाएंगे। ये है भारतीय जनता पार्टी का विकास।
सड़कों की बात कर रहे हैं,
सड़कों की बात कर रहा हूँ, ये विकास है इनका। जबकि चेयरमैन भी, एमपी भी, एमएलए भी, सब कुछ भारतीय जनता पार्टी का, अध्यक्ष जिला पंचायत सब।
तो आपने कच्ची सड़कें बनवाई थी जो इतनी जल्दी खस्ता हाल हो गई।
पाँच साल हो गए साहब, पाँच साल हो गए। और पाँच साल समाजवादी पार्टी का विकास जो था, समाजवादी पार्टी का विकास किसी भी आदमी के लिए अछूता नहीं था। समाजवादी पार्टी ने चौतरफा विकास कराया सन सैंतालीस से 2012 तक। इतिहास में आज तक इतना विकास कभी uttar pradesh में हुआ ही नहीं जितना माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार में उनके नेतृत्व में समाजवादी पार्टी के लोगों ने uttar pradesh में कराया।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि जितना विकास हमारी सरकार में हुआ उतना विकास इतिहास में आज तक नहीं हुआ, जब हमारा देश आजाद हुआ उसके बाद से आज तक। बसपा का रुख समझ में नहीं आ रहा। बसपा दरअसल बड़ी सॉफ्ट सॉफ्ट सी नजर आती है बीजेपी को लेकर। जितनी हमलावर समाजवादी पार्टी है बीजेपी के साथ, उतने हमलावर आप नहीं हैं। आप करते तो हैं, सवाल तो करते हैं, लेकिन सवाल के साथ साथ कहीं ना कहीं किंतु परंतु छोड़ जाते हैं। ये क्या है?
बहुजन समाज पार्टी हमेशा अनुशासन के लिए जानी जाती है और बहुजन समाज पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष हमेशा अनुशासन के दायरे में ही कोई कार्यक्रम करती हैं और हम अपनी बिना राष्ट्रीय अध्यक्ष के आदेश के कोई ऐसा काम नहीं करते हैं जिससे सरकारी किसी संपत्ति को क्षति पहुंचे, उनके बिना किसी कहे हम सड़कों पर आ जाएं जिससे आम जनता को नुकसान हो। इसलिए बहुजन समाज पार्टी पुरजोर विरोध करती है गलत का।
नहीं, लोग ये कहते हैं कि आप सड़कों पर नहीं आते, समाजवादी पार्टी सड़कों पर नजर आती है, आजकल तो कांग्रेस भी सड़कों पर नजर आती है, आप सड़कों पर नजर नहीं आते, बंद कमरों से ट्वीट करते नजर आते हैं।
हम संवैधानिक तरीके से विरोध करते हैं,
ये संवैधानिक तरीका तो सड़क पर आकर भी विरोध करना है, वो भी संवैधानिक है।
सड़क पर विरोध करते हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादा नहीं नजर नजर आते हैं, ऐसा नहीं है, हम लोग नजर आते हैं।
नहीं, नजर नहीं आते आप, लोग कह रहे हैं ऐसा।
अभी हमने लखनऊ में
नहीं, लखीमपुर खीरी की बात कर लेते हैं। लखीमपुर खीरी बहुत हॉट मुद्दा है, हॉट टॉपिक है, इसलिए बात कर लेता हूँ। लखीमपुर खीरी में प्रियंका गांधी सबसे ज्यादा, सबसे सामने नजर आई, अखिलेश यादव भी नजर आए, आम आदमी पार्टी ने भी दो चार बयान दिए, लेकिन आप तो कहीं नजर ही नहीं आए, पूरे मुद्दे में कहीं नजर नहीं आए। जो भी बीजेपी विरोधी जो भी मुद्दा रंग लेने लगता है उसमें आप कहीं ना कहीं नजर नहीं आते, ये क्या है?
कावेंद्र जी, मैं आपको बता दूं कि खीरी लखीमपुर मुद्दे पर सबसे पहले अगर किसी ने उस मुद्दे को उठाया तो बहुजन समाज पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी थी, और सबसे पहले वहां पहुंचने के लिए किसी ने आह्वान किया तो हमारे राष्ट्रीय महासचिव सतीश मिश्रा जी जा रहे थे वहां, लेकिन पुलिस ने वहां नहीं पहुंचने दिया। और हमने उस प्रकरण में पूरी तरह से उनको, किसानों को उनका हक मिले, डट के लड़ाई लड़ी संवैधानिक तरीके से। लेकिन हम किसी क्षति, संपत्ति क्षति पहुंचाएं या सड़क पे आकर के किसी नुकसान करें, ये हमारी पार्टी की स्ट्रेटजी नहीं है।
ठीक है, किस पार्टी की स्ट्रेटजी आप ये बताना चाहें अगर अपने विपक्ष के रूप में?
नहीं, जो भी करें दूसरी पार्टी लोग करें, मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम लोग संविधान तरीके से विरोध प्रदर्शन करना चाहते हैं क्योंकि सरकार का विरोध करना चाहिए। लेकिन हम लोगों को नहीं, ट्विटर पे भी होगा, वैसे भी होगा, हमेशा हम लोग मैदान में आए।
ट्विटर पर होगा संवैधानिक तरीके से विरोध। ठीक है, चलिए, आप कह रहे हैं कि हम संवैधानिक तरीके से विरोध करते हैं, तोड़फोड़ वाला विरोध हमें समझ में नहीं आता। आप पर भी तंज है, समाजवादी पार्टी पर भी तंज है। एक चीज है कि प्रियंका गांधी ने कांग्रेस के पार्टी कार्यकर्ताओं के अंदर जोश भरने का काम किया है। अब पार्टी कार्यकर्ता भी नजर आने लगे हैं, कांग्रेस का जो पुराना वोटर है उसको भी जगाने की तमाम कोशिशें की जा रही हैं। इसके साथ ही पार्टी कार्यालयों में भी हलचल नजर आती है। लेकिन कहीं ना कहीं लोग कहते हैं कि देर कर दी, आई तो लेकिन देर कर दी, चुनाव बिल्कुल नजदीक है, अब प्रियंका गांधी बिल्कुल एक्टिव मोड में नजर आ रही हैं, थोड़ा सा पहले कर देते तो शायद कुछ हो सकता था।
कविन जी, प्रियंका जी जब अब जो लखनऊ में बैठ के कर रही हैं, ये ये कार्यक्रम वो दिल्ली से जब कर रही थी, उन्होंने कोरोना काल से शुरू कर दिया था। कोरोना काल में उन्होंने जो काम किए हम लोगों से करवाए, निश्चित रूप से हम उस बात को बहुत गर्व के साथ कहते हैं कि प्रियंका जी ने आके हम लोगों में जोश भरा, हम लोगों को। और जो आप बात कह रहे हैं कि सड़क पर अगर नजर आ रही है तो कांग्रेस नजर आ रही है। निश्चित कावेंद्र जी, देखिए प्रियंका जी ने संगठन को भी चुस्त दुरुस्त किया। पहले हमारा संगठन, मैं कहने में कोई संकोच नहीं है, लेकिन आज मुझे कहने में कि आज बदायूं जनपद में हमारे एक न्याय पंचायतों पे न्याय पंचायत अध्यक्ष हैं, ब्लॉक अध्यक्ष हैं पंद्रह ब्लॉकों पर, और दस सौ सैंतीस ग्राम सभा अध्यक्षों पर हमारे अध्यक्ष हैं, बाकायदा उनके नाम, जैसे कि प्रियंका जी डायरेक्ट डायरेक्ट बात करती हैं, उनकी टीम बात करती है। तो हमारा नहीं, राहुल गांधी जी वो राष्ट्रीय स्तर के, उन्होंने देखिए ये जो तीन कानून वापस हुए,
राहुल गांधी की टीम बात नहीं करती थी। नहीं, पिछले चुनाव में वो यहाँ लीडरशिप कर रहे थे, इसलिए पूछ रहा हूँ।
नहीं जी देखिए यहाँ पर राहुल जी राष्ट्रीय स्तर की बात करता हूँ, यहाँ पर जो प्रभारी हमारे रहे, चाहे गुलाम नबी साहब रहे हों, दिग्विजय सिंह रहे हों, अशोक गहलोत जी रहे हों, उनका काम करने का तरीका अलग अलग था और उन्हें कहीं ना कहीं कुछ रहता होगा कि ऊपर से आदेश लेना होता होगा, लेकिन प्रियंका
मतलब उतना एक्टिव नहीं थे जितना प्रियंका गांधी है, खुलकर बोल लेते हैं।
नहीं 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 वो जिस स्तर पर वो काम कर सकते थे उन स्तर पर सबने किया, लेकिन जो प्रियंका जी ने किया है वो निश्चित रूप से मेरा, मैं एट्टी फोर से कांग्रेस के पदों पर हूँ, मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है कि आज हम अपने आप को निश्चित रूप से अगर कोई जनता देखती है तो समाजवादी पार्टी को नहीं विकल्प देखती है भाजपा का, ना बसपा को देखती है। अगर भाजपा का कोई विकल्प है तो केवल कांग्रेस ही है, चाहे राष्ट्रीय स्तर पर हो चाहे प्रदेश स्तर पर हो।
ठीक है, बाकी जो विपक्षी पार्टियां, क्षेत्रीय पार्टियां, वो आरोप लगाती है कि बीजेपी जैसी है वैसी ही कांग्रेस है, ये दोनों एक ही है, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं।
देखिए देखिए एक बात आप देखिए, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे हरियाणा हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, कोई भी प्रदेश ले लीजिए, ये दोनों पार्टियां यहाँ तो बीजेपी मुर्दाबाद करती हैं, वहाँ बीजेपी को जिताने का काम करती हैं दोनों पार्टियां, समाजवादी पार्टी भी, बहुजन समाज पार्टी भी। ये आप कहने मुझे कोई संकोच नहीं है कि वहाँ पर यहाँ तो ये विरोध करते हैं जैसे भी करें, लेकिन निश्चित रूप से दूसरे प्रदेशों में आप देख लीजिए कि कोई चाहे कांग्रेस के साथ ये अपने कैंडिडेट खड़े करते हैं इसलिए कि कांग्रेस के कैंडिडेट हार जाएं, तो यहाँ तो ये बीजेपी को मुर्दाबाद करते हैं और दूसरे प्रदेशों में जिंदाबाद करते हैं।
मिलावटी जो रायता ये तो बनता ही रहता है। आप महाराष्ट्र में चले जाइए, वहां भी आप इनके ही लोगों के साथ आज सरकार बनाकर बैठे, तो ये तो सब चलता रहता है। आम आदमी पार्टी पर आता हूँ, ये जानना चाहूंगा कि आप बिल्कुल इंट्रोडक्टरी फेज में नए नए हैं, पार्टी कार्यालयों में ईंट लगना शुरू हुई है, नींव भरना शुरू हुई है, कार्यालय कब तक बनेंगे, कब तक हलचल होगी, कैसे लड़ेंगे? इनके कैडर बहुत मजबूत हैं, सड़क सड़क गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ इनके लोग हैं, इनसे कैसे लड़ेंगे? आपको नहीं लगता कि थोड़ा लड़ाई थोड़ी कमजोर पड़ सकती है?
आम आदमी पार्टी के लिए कोई लड़ाई कमजोर नहीं है। आम आदमी पार्टी मजबूती से आम आदमी चुनाव लड़ेगा uttar pradesh का। हम लोग अन्य प्रदेशों में भी चुनाव लड़ रहे हैं। और रही बात वो उसकी जो आप कह रहे हैं कि ईंट नहीं लगी है, तो लोकतांत्रिक देश है ये, हमारा भारत लोकतांत्रिक देश है, यहाँ जनता मालिक है, हम सब नौकर हैं, चाहे कोई पार्टी का लीडर हो या कोई भी सिस्टम, कोई भी व्यवस्था। ये आज जो कृषि कानून जो वापस लिए गए हैं, इसका जीता जागता उदाहरण है इस लोकतंत्र की। जब जनता सड़क पे आई, किसान सड़क पे आया, तो मजबूर होकर भारतीय जनता पार्टी,
नहीं, इसमें आपका क्या रोल है? चुनाव नजदीक है, आपका क्या रोल है? वो तो किसानों और सरकार, वो तो मैं बीजेपी के अपने नेताजी से पूछ लूंगा।
हम दिल्ली मॉडल पर चुनाव लड़ेंगे। हमारा बिजली, पानी, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये हमारे बुनियादी जो मुद्दे हैं, जो लोकतांत्रिक हमारे संविधान ने जो दिया है, जो जो पूरा नहीं कर पाए, पचहत्तरवें साल में देश जा रहा है, किसने शिक्षा पे काम किया, स्वास्थ्य पे काम किया। अब मैं मुद्दों की करूं जनपद बदायूं की, एक मरी हुई चीनी मिल शेखुपुर है, जो समाजवादी पार्टी की सरकार रही, पिछले समय तमाम सरकारें रहीं, इसमें विस्तारीकरण क्यों नहीं हुआ? आज भारतीय जनता पार्टी इसका जवाब दे। पांच विधायक, दो दो यहाँ कैबिनेट मंत्री हैं और शहरी विकास मंत्री, और चीनी मिल मरी हुई चीनी मिल है और इसका भुगतान नहीं हो पाता। चौदह दिन में कहा था भुगतान होगा, चौदह चौदह महीने होते हैं, धान के संयंत्र नहीं लगे।
ठीक है, वो नहीं हुआ, लेकिन लोग कहते हैं कि आप सवाल करना बड़ा आसान है, सवाल तो आप कर लेंगे, लेकिन जवाब क्या है इसका? आपके पास है कुछ ब्लूप्रिंट है, कुछ सॉल्यूशन है, कुछ क्या है?
हमारे पास है ब्लूप्रिंट, हमने दिल्ली में करके दिखाया।
दिल्ली में क्या कर नहीं, यहाँ पर जो आप बता रहे हैं समस्या, उसका सवाल क्या, उसका जवाब क्या है आपके पास, क्या समाधान है?
इसका समाधान है, जनता हमें अगर आ, मौका देती है uttar pradesh के अंदर, तो हम यहाँ पे तीन सौ यूनिट बिजली हर घर को।
ये तीन सौ यूनिट बिजली का नहीं समझ में आता। आप गोवा जाते हैं, वहां बिजली मुफ्त में बांटने लगते हैं, आप कहीं भी जाते हैं, पंजाब जाते हैं बिजली मुफ्त की बात करते हैं, आप Uttarakhand चले जाते हैं बिजली मुफ्त की बात करते हैं। अरविंद केजरीवाल जी इससे पहले आईआरएस अधिकारी थे या किसी बिजली विभाग में कोई और पद में कार्यरत थे? ये बिजली कहां से मुफ्त बांटते रहते हैं आप झोला लेकर अपना?
सर इस पे मैं बात पूछूंगा, आप मीडिया के मेरे साथी हैं, एक सांसद और मंत्री को चार चार हजार यूनिट अगर बिजली मुफ्त मिल सकती है आम आदमी के टैक्स से, और हमने एक आम आदमी के लिए, उसके ड्राइवर के लिए, उसके रसोई के, उसके लिए अगर तीन सौ यूनिट बिजली की बात करती तो फ्री फ्री कहाँ से होती है?
आप ही कह रहे हैं फ्री, मैंने नहीं कहा फ्री, आपने कहा कि हम फ्री देंगे तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त।
हम फ्री देंगे जब यहाँ के मंत्री बड़े बड़े अफसर को फ्री मिल सकती
आपने कहा फ्री की बात कहाँ होती है, अब आप कह रहे हैं कि हम फ्री देंगे। या तो एक चीज रखिए, अभी आप कह रहे हैं फ्री की बात कैसे हो सकती है?
हाँ हम फ्री देंगे जब चा
ये एक चीज रखिए, या तो फ्री दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं।
नहीं फ्री देंगे। जब
फ्री देंगे, टैक्स पेयर्स का पैसा कैसे फ्री देंगे आप? आप ही कह रहे थे ये बात।
टैक्स पेयर, टैक्स का मतलब क्या होता है? आम आदमी पैसा किस लिए देता है? आम आदमी इसलिए देता है उसको अच्छी शिक्षा मिले, उसको सस्ती बिजली मिले।
ठीक है, आम आदमी, आम आदमी का पैसा जो है उसको आप वापस करने का काम करेंगे। कोई सवाल अगर करना चाहे तो हाँ
मेरा सवाल यहाँ समाजवादी पार्टी के लोगों से है कि पिछले दौर में जब समाजवादी पार्टी की यहाँ सरकार थी और साढ़े चार वर्ष पूरे हो चुके थे, तब हम पूरे प्रदेशवासियों ने समाजवादी पार्टी के कार्यालय में एक मीटिंग हम लोगों की जहन में याद आती है और उस मीटिंग में पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर और तत्कालीन मुख्यमंत्री में धक्का मुक्की हो रही थी और पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर ने माइक पर कहा था कि मुख्यमंत्री झूठ बोलता है। आज तक इस सवाल का जवाब uttar pradesh की जनता ढूंढ रही है कि आखिर झूठ कौन बोलता था, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर या मुख्यमंत्री। उसी तर्ज पर बदायूं की स्थानीय राजनीति में भी तत्कालीन समाजवादी पार्टी के विधायक आबिद रजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि समाजवादी पार्टी का सांसद खनन माफिया है, इसके रिश्तेदारों के नेतृत्व में बदायूं में खनन का काम चलता है। और उसके प्रत्युत्तर में समाजवादी पार्टी के तत्कालीन सांसद ने कहा था कि आबिद रजा अपना बूथ नहीं जिता सकता, इसका ये स्टेटस है, ये राजनीतिक स्टेटस है।
ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं कि प्रदेश स्तर की जो लड़ाई थी वो सबके सामने थी और यहाँ पर जो स्थानीय लड़ाई है वो भी सबके सामने है। आप तो आपस में ही लड़ भिड़ रहे हैं, तो कहाँ बीजेपी से लड़ने के चक्कर में पड़े हैं?
बीजेपी की आज की तारीख में जो नींद हराम है ना, वो समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के अकेले शख्सियत पे ही नींद हराम हो चुकी।
नहीं ठीक है, नींद हराम है, ठीक है।
दूसरी बात यह है कि ये जो हमारे भाई बैठे हुए हैं, ये लोग जब भी किसी डिबेट में आते हैं ये यही दो सवाल करते हैं।
नहीं तो सवाल का जवाब एक बार दे दीजिए, क्लियर कट करिए, आज से खत्म, आज सीधा जवाब मिलेगा, बात ही खत्म। ये बताइए, पूर्व सांसद जी और जो पूर्व विधायक हैं, इनके बीच की जो लड़ाई है वो जनता के सामने है, जनता क्या समझे? दोनों के एक दूसरे पर गंभीर आरोप हैं, कौन सच्चा कौन झूठा, एक बार क्लियर कर दीजिए, खत्म बात।
अभी अभी दो दिन समाजवादी पार्टी में इन्होंने भी ये कहा कि हमारी समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक ने उन सांसद जी पे आरोप लगाए थे, ठीक है, ये आरोप सन सोलह में लगाए थे उन्होंने। सन सोलह के बाद सत्रह का असेंबली के इलेक्शन समाजवादी पार्टी के सिंबल से लड़े वो, और माननीय धर्मेंद्र यादव के नेतृत्व में बदायूं में चुनाव लड़े वो। एक
उस वक्त ही बताइए, उस वक्त उस वक्त की बात कर लेते चलिए, कौन सच्चा कौन झूठा, विधायक जी झूठे थे या सच्चे थे, या फिर सांसद जी झूठे थे या सच्चे थे, एक तो कहीं ना कहीं सही होगा।
सांसद सांसद जी तब भी सच्चे थे, सांसद जी आज भी सच्चे हैं।
ठीक है, विधायक जी झूठ बोल रहे थे,
विधायक जी सुन, विधायक जी को टिकट इसलिए दिया था शैलेंद्र भाई कि तुम वोट दे दो इस बार उन्हें, इसलिए दिया था कि तुम वोट दे दो उन्हें,
नहीं एक मिनट, विधायक जी झूठ बोल रहे थे, नहीं नहीं नहीं, नहीं जवाब लीजिए, जवाब ले लीजिए, जवाब लीजिए, ठीक है ठीक है।
समझे? ये भारतीय जनता पार्टी के पास कोई इशू तो है नहीं, ले दे के चाचा से भतीजे की लड़ाई।
नहीं नहीं देखिए, मैं पार्टी की बात नहीं कर रहा, पार्टी के लोगों की बात नहीं कर रहा, मेरा आपसे एक जनता के जनता के सवाल है, जनता का सवाल है।
ये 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 he is not he is not public, he is particular worker of Bharatiya Janata Party.
No no, उनका सवाल ही नहीं है, मैं जनता की तरफ से सवाल कर रहा हूं आपसे कि जनता ये कह रही है कि इनके जो पूर्व सांसद है समाजवादी पार्टी के और जो पूर्व विधायक हैं, इनमें तो आपस में लड़ाई है, आपस में घनघोर और गंभीर आरोप लगाए गए थे एक दूसरे पर, तो जो आरोप लगाए गए थे दोनों ही तरफ से, तो जनता क्या समझे फिर?
जनता जनता ये समझे, जनता ने 2019 में पांच लाख वोट माननीय धर्मेंद्र यादव को दिया। जनता ने सर्टिफाइड सर्टिफाइड कॉपी सांसद धर्मेंद्र यादव
लोग कहते हैं कि पूर्व सांसद की हार दरअसल इस वजह से हुई क्योंकि आबिद रजा साहब कहीं ना कहीं इधर उधर थे।
को, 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 कोई कोई मुद्दा नहीं था आबिद रजा साहब का। समाजवादी पार्टी का पूरा वोट, सम, जिस वोट की नुमाइंदगी वो करते थे, सारा वोट माननीय धर्मेंद्र यादव को पड़ा। भारतीय जनता पार्टी की
आबिद रजा साहब अभी नाराज हैं कि नहीं है? दोस्ती हो गई कि नहीं हुई?
हमारी पार्टी में नहीं है इस वक्त वो। अब ये नहीं पता मुझे, ये ये भी इनको ज्यादा पता होगा कि दोस्ती दोस्ती वोस्ती तो तब होती है जब कोई लड़ाई हो।
आपकी पार्टी में नहीं है, मतलब टिकट नहीं मिलने वाली।
हाँ, विचारधारा की विचारधारा उनकी अलग है, हमारी अलग है।
ठीक है, तो जिलाध्यक्ष साहब खुलकर कह रहे हैं कि आबिद रजा साहब इनकी पार्टी में नहीं है और टिकट मिलने की भी कोई आसार नहीं है उनको।
टिकट मिलने टिकट टिकट तय करेगा हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व। अभी हमारी पार्टी में नहीं है, हमारी उनकी विचारधारा बिल्कुल डिफरेंट है।
ठीक है, अगर विचारधारा डिफरेंट है, विचारधारा मिलती ही नहीं है, तो टिकट का कैसे दावेदारी बन जाएगी?
हमारी हमारी हम टिकट की दावेदारी कौन कह रहा है?
हाँ, मतलब कोई भी उठकर बना सकता है किसी भी विचारधारा का आकर।
कह कौन रहा है साहब? कह कौन रहा है वो टिकट की दावेदारी कर रहे हैं?
नहीं, लोग कह रहे हैं कि अगर उनको टिकट मिल सकती है, 2017 में भी बात थी कि नहीं मिलेगी, लेकिन मिल गई।
नहीं नहीं, हमारी हम हम हमारी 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 पार्टी में जो जनपद बदायूं से जो आवेदन हुए उनमें आवेदन साहब का नाम नहीं है।
हाँ ठीक है, अच्छा ठीक है, ये कह रहे हैं कि आबिद रजा साहब का कोई नाम नहीं है और ना ही वो इस पर सवाल, एक सवाल लीजिए दस सेकंड में जल्दी।
देखिए, अभी साहब इनकी पार्टी के नेता सलीम इकबाल शेरवानी साहब आए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदा कहा कि आजम खान साहब जिस दिन जेल से बाहर निकलेंगे, आबिद रजा साहब समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हो।
ठीक है, वो आजम खान साहब के करीबी भी बताए जाते हैं, इसको लेकर वो कह रहे हैं कि जब जेल से बाहर निकलेंगे आजम खान साहब जैसे ही वैसे ही टिकट मिल जाएगा।
ये बात किसने कही?
ये बता रहे हैं कोई मंत्री जी आए थे, उन्होंने कही।
शेरवानी साहब
से सलीम इकबाल शेरवानी साहब ने अगर ये बात कही है तो सलीम साहब के उनके व्यक्तिगत संबंधों के आधार पर उन्होंने ये बात कही होगी। सलीम इकबाल शेरवानी साहब हमारी पार्टी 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 में अभी अभी उन्होंने ज्वाइन करी है।
ठीक है, देखिए आप अब अब ठीक है, हाँ।
सुनिए सुनिए एक मिनट, मेरी बात ठाकुर साहब, बात पूरी आती है। सलीम साहब का ये व्यक्तिगत राय हो सकती है, ये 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 पार्टी पार्टी प्लेटफॉर्म पे ये, ये, ये डिस्कशन नहीं है। ये सलीम शेरवानी की जाती राय हो सकती है कि वो उनकी टिकट की हिमायत करेंगे या उनके टिकट की मुखालफत करेंगे, ये उनकी जाती राय है।
ठीक है, अब ये बताइए,
हमारी सुनिए सुनिए हमारी पार्टी पार्टी प्लेटफॉर्म पर जिन लोगों ने आवेदन किया है उन लोगों की सूची में आबिद रजा साहब का नाम नहीं है। हम सिर्फ ये जानते हैं।
ठीक है, कल को अगर शेरवानी साहब जैसा कह रहे हैं कि आजम खान साहब बाहर आएंगे तो टिकट आबिद रजा साहब को ही मिलेगी, तो आपको तो झटका लग जाएगा फिर।
नहीं, कोई झटका किसी को नहीं लगता है, झटका क्या लग जाएगा। सलीम साहब अभी पिछले पिछले चुनाव में समाजवादी पार्टी में अभी अभी आए हैं। अब सलीम साहब अगर ये बात करें तो इस, इस बात का बेहतर जवाब सलीम इकबाल शेरवानी साहब ही दे सकते हैं।
ठीक है, वो कह रहे हैं कि वो मंत्री जी जवाब देंगे। आपसे एक सवाल है कि लोग कहते हैं कि सड़कों को लेकर जो हाल है दरअसल बड़ा खस्ता हाल है, यहाँ पर गाड़ियों की तबीयत दुरुस्त नहीं है, सबकी तबीयत खराब है, क्योंकि सड़कों पर जिस तरीके से गड्ढे नजर आते हैं और जो पानी भरता है और जिस तरीके से उबड़ खाबड़ चलने में परेशानियां, ये सवाल और इसका जवाब सीधा आप दीजिए।
पूरे जनपद में सड़कों की स्थिति भाजपा की सरकार आने के बाद गांव-गांव सड़कों का जाल बिछाने का काम हमारी सरकार ने किया है। जहां तक बात इस इस जिले की है, शहर मुख्यालय की है, तो पूरे शहर में हर चौराहे जो पहले बहुत संकरे हुआ करते थे, हमने एक एक चौराहे को चौड़ीकरण करने का और उनको सौंदर्यीकरण करने का काम,
लोग बहुत नाराज हो गए उससे। लोग कह रहे हैं सौंदर्यीकरण तो किया लेकिन तोड़ तोड़ के उनका मकान तोड़ दिया आधा, उनकी दुकान तोड़ दी आधी, व्यापारी वर्ग परेशान है, लोगों की रोजी रोटी तक आपने छीन ली, उनका रोजगार छीन लिया।
हजारों लोगों को उसको आवागमन में सुविधा हुई है और लोगों को इसका लाभ हुआ है। ये जो लोग कह रहे हैं ये तो वही बता सकते हैं किसको नुकसान हुआ। निश्चित तौर पर लोगों को इसका लाभ हुआ है।
ठीक है, ये देखिए बड़ी व्यवहारिक सी बात है कि आप ये कह रहे हैं कि हमने सड़कों को चौड़ा किया, सड़कों को चौड़ा किया तो किसी को तोड़ा।
नहीं नहीं, किसी को, किसी का जो अनाधिकृत कब्जे थे उनको हटाने का काम किया, हमने किसी को नहीं तोड़ा है।
लोग कह रहे हैं कि आप रोजगार तो वैसे ही नहीं देते और बेरोजगारी और बढ़ाने का काम कर रहे हैं। जो बेचारा वहां पर दुकान लगा रहा था उसकी दुकान तोड़ दिया आपने, जिसका आधा मकान था आधा मकान तोड़ दिया आपने, सौंदर्यीकरण के नाम पर आपने जनता को रुला दिया, लोग कह रहे हैं।
नहीं नहीं, हमने किसी को नहीं रुला दिया। हमने जो अनाधिकृत अनाधिकृत तरीके से जो लोग थे उनको चौड़ीकरण करने का काम किया, किसी को हटाने का काम नहीं किया है।
जनता दरअसल जब हम सड़कों पर जाते हैं तो कहते हैं बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है, हाहाकार मचा है, त्राहिमाम है। लेकिन जब हम बीजेपी के लोगों से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि हम तो नौकरियां बांट रहे हैं। तो मेरा दरअसल आपसे एक सुझाव के रूप में एक सवाल भी है कि आप ऐसा क्यों नहीं करते कि जिन जिन को आपने नौकरियां दी हैं उनको दस्तावेजों को आप सार्वजनिक कर दीजिए, उनके नाम के साथ और क्या नौकरी मिली, किस पद के साथ मिली, इसको सार्वजनिक करिए, डेटा को रिलीज करिए। आप लोग कह रहे हैं ये तो आप झूठ बोल रहे हैं, ये तो लुभावनी बात कर रहे हैं आप, इसका कोई तर्क नहीं है।
निश्चित जिन लोगों को नौकरियां मिली हैं वो लोग चाहे किसी समाज के हों, किसी धर्म के हों, उन लोगों से पूछिए। मेरी लोग ऐसे लोगों से बातचीत होती है, वो इतना ऐसे ऐसे लोग जिनको मेरिट के आधार पर नौकरी मिली।
क्या आपकी बात होती है जिनको नौकरियां मिली?
नहीं नहीं, मेरी बात नहीं, वो लोग चर्चा करते हैं। बात चर्चा जब आ, सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर वो जब ये बात कहते हैं तो कहते हैं भाजपा सरकार आने के उपरांत हमको मेरिट पे नौकरी।
लोग कह रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि आपने किसी को नौकरी नहीं दी, आप ये सिर्फ वादे और आंकड़े दिखाने की कोशिश करते हैं। लोग कह रहे हैं कि आपने जो चार लाख की आप बात करते हैं, ठीक है नौकरी दी आपने चार लाख लोगों को, आप डेटा रिलीज करिए नाम के साथ, कहाँ का व्यक्ति है और क्या पद उसको, कहाँ पर नौकरी उसको ज्वाइन करवाई है आपने, आप डेटा रिलीज करिए इसको।
नहीं तो डेटा रिलीज करने की बात हो तो डेटा के आधार पर तो नौकरियां मिली होंगी, कहीं ऐसा तो नहीं है।
आप अपनी वेबसाइट पर डालिए, बीजेपी की वेबसाइट, सरकार की वेबसाइट की तरफ से डालिए, यूपी गवर्नमेंट की वेबसाइट पर।
ये तो जिस जिस विभाग ने नौकरियां दी होंगी उनकी वेबसाइट पे होगा सारा, जिस जिस विभाग में जो नौकरियां दी गई होंगी निश्चित तौर पर उनकी वेबसाइट पे होगा।
हम आपकी बात को कैसे मान लें?
हमारी बात को आप कैसे मान लें? तो इसका डाटा के इसकी इसके बारे में भी हम अपने विषय रखेंगे।
बिल्कुल विषय रखेंगे। इसी के साथ मैं कह रहा हूं कि आप नाम के साथ कहां के व्यक्ति है इसको रिलीज करिए, ओपन फोरम में रखिए। लोग कह रहे हैं कि आप झूठ बोलते हैं, आपने किसी को नौकरी नहीं दी, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, युवा सड़कों पर भटक रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। युवाओं को हमारी सरकार आने के उपरांत ही जितना काम, जितनी नौकरियां मिली हैं, निश्चित तौर पर आ, आ, ये एक बहुत
ठीक है, चलिए आप ट्रांसपेरेंट डेटा रिलीज करेंगे, with name place data release करेंगे आप?
हाँ, डेटा अगर अगर ऐसी कहीं बात आएगी तो इसको हम इसका अपनी अपनी सरकार से इस संबंध में विषय रखेंगे इस बात के लिए।
नहीं, बात आ रही है, आप रिलीज कर सकते हैं ऐसा? आपको लगता है कि आप डेटा रिलीज कर सकते हैं? आपको लगता है इतना कॉन्फिडेंस है?
नहीं, चार लाख नौकरियां दी हैं हमने, हमने चार लाख नौकरियां दी हैं, कोई हवा में कहीं बात थोड़ी ही नहीं है। निश्चित तौर पर चार लाख युवाओं।
ठीक है, ये कह रहे हैं कि चार लाख नौकरी दी, आप बहुत देर से कुछ कहना चाह रहे थे। हाँ
ठाकुर साहब, मैं राजीव भाई साहब से एक सवाल करना चाहता हूँ कि पिछले टर्म में जब समाजवादी पार्टी की uttar pradesh में सरकार थी तो आप नगर पाल-, नगर पंचायत दातागंज के चेयरमैन थे, बहुत शानदार डेवलपमेंट कराया और उस तरीके का डेवलपमेंट जो समाजवादी पार्टी की सरकार में कराया, चेयरमैन आप बीजेपी से थे और आज बीजेपी के जिलाध्यक्ष हैं और आज uttar pradesh में बीजेपी की सरकार है। आज बदायूं की नगर पालिका नगर पंचायतों में वो डेवलपमेंट क्यों नहीं हो पा रहा है जो समाजवादी पार्टी की सरकार में हुआ? एक मिनट, एक सवाल। दूसरा सवाल, लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर बीजेपी रोज के ग्यारह मचाए रहती थी, भारतीय समाजवादी पार्टी गुंडा राज, ये राज वो राज। अब समाज आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार में, डबल इंजन की सरकार में uttar pradesh में क्राइम किस दर्जा बढ़ रहा है? लखीमपुर हो, हमारे बदायूं में मीरा सराय पे एक बच्ची का रेप हुआ, मामला ख़त्म। हाथरस में बच्ची का रेप हुआ, मामला ख़त्म। कुलदीप सेंगर का मामला ख़त्म। स्वामी चिन्मयानंद का मामला ख़त्म। केंद्रीय गृह मंत्री का बेटा, अभी आप लोग सबको पता है, तो बिल्कुल बर्निंग इशू है, वो उसमें इन्वॉल्व, कोई कार्रवाई नहीं, नो कमेंट्स।
ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ।
एक मिनट सर, अब जहां कानून व्यवस्था का सवाल उठता था, समाजवादी पार्टी पे उठाते थे, तो आज आपके सरकार में कानून व्यवस्था कहाँ पर रुकी हुई है? आज कोई भी आदमी सुरक्षित नहीं है, बेरोजगार को रोजगार नहीं है, किसान को सिंचाई के लिए पानी नहीं है, मुफ्त बिजली नहीं है, किसान ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, शिक्षा मित्रों ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, करी। बेरोजगारी को लेकर नौजवानों ने आत्महत्या करी नहीं करी। दूसरी बात, कोरोना काल, कोरोना काल में यहाँ जितने भी सम्मानित लोग बैठे हुए हैं उसमें से कोई सा कोई ऐसा ऐसा आदमी होगा जिसके परिवार से कोरोना काल में यहाँ पर आदमी उससे दुनिया से ना गया हो, और दुनिया से ना जाने के बावजूद गंगा में लाशें बह रही हैं, तैर रही हैं, लकड़ियाँ खत्म पड़ गई है ना।
ठीक ठीक
ये सब फेलियर्स नहीं है भारतीय जनता पार्टी के।
ठीक है, मैं आपके साथ,
और सर एक मिनट, और इन सब अपने फेलियर्स को छुपाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के पास एक इशू है, राम मंदिर निर्माण। राम मंदिर निर्माण बहुत अच्छी बात होना चाहिए। राम मंदिर निर्माण के चंदे में घोटाला हो जाता है, ये बात भी सबको पता है। आप आस्था के नाम पे हमें लूट रहे हो, उसमें घोटाला कर रहा हो, आप कहाँ टिक रहे हो आके?
ठीक है, आपके सारे सवालों के मैं जवाब लूंगा, लेकिन उससे पहले आपने जिक्र किया कि कुलदीप सेंगर का मामला कहाँ है, तो ये कह देते हैं कि प्रजापति का मामला तो आपको पता है ना, उनको तो दोषी करार होकर चले गए। ठीक है, इसके बाद आपने कोरोना काल का भी जिक्र किया और इसके साथ ही आपने अन्य मुद्दों पर भी जिक्र किया, लॉ एंड ऑर्डर पर आपने बात की। लॉ एंड ऑर्डर को लेकर आप पर तो आज तक आरोप लगते हैं कि समाजवादी पार्टी की सरकार में लॉ एंड ऑर्डर जो था वो कतई ध्वस्त था। इसके साथ ही कोरोना काल की बात कर लेते हैं। कोरोना काल का मैं जिक्र करना नहीं चाहता था, लेकिन आपने जिक्र कर दिया दरअसल इसी को लेकर। उनसे जो आपका सवाल है उस पर जवाब होगा, लेकिन उससे पहले आपसे ये सवाल है कि आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई थी या फिर सरकार की वैक्सीन लगवाई थी?
गवर्नमेंट की वैक्सीन,
गवर्नमेंट की वैक्सीन लगवाई थी, बीजेपी की वैक्सीन आपने नहीं लगवाई?
गवर्नमेंट की वैक्सीन है,
नहीं नहीं, बीजेपी की वैक्सीन लगाई थी कि सरकार की वैक्सीन लगवाई?
गवर्नमेंट की वैक्सीन है,
नहीं नहीं, तो फिर आपने अखिलेश यादव जी को लेटर लिखा था, आपने उनको ट्विटर पे ट्वीट किया था कि आप गलत बोल रहे हैं, बीजेपी की वैक्सीन कुछ नहीं होता, ये सरकार की वैक्सीन होती है।
गवर्नमेंट की वैक्सीन, गवर्नमेंट की वैक्सीन, सरकार की वैक्सीन थी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने खुद लगवाई।
ठीक है, तो आपने अखिलेश यादव जी को, अखिलेश यादव जी को आपने सुझाव दिया था कि आप गलत बोल गए,
हम अपने शीर्ष नेतृत्व को सुझाव देने की जरूरत नहीं है, हमारा शीर्ष नेतृत्व जो कहते हैं सही है।
मतलब उन्होंने गलत बोला था, आप ये बात मान रहे हैं उन्होंने गलत नहीं नहीं, उन्होंने कहा था पहले कि वो बीजेपी की वैक्सीन है, फिर उन्होंने कहा कि ये सरकार की वैक्सीन है, तो आपने बाद वाली वैक्सीन लगवाई, पहले नहीं लगवाई।
कोई गलत नहीं बोला था, सरकार की वैक्सीन है। हाँ, पहले बार नहीं लगवाई हमने।
ठीक है, तो ये कितना गलत है, इसी वजह से पूछ रहा था। ठीक है, आप कुछ कहना चाह रही हैं?
गड्ढे का ये बोल रहे सड़क का, साढ़े चार साल पहले बदायूं की स्थिति क्या थी? क्या बहनें हमारी या माताएं या लड़कियां जब जाती थी तो क्या स्थिति थी, अब वो स्थिति क्या है ये इनको ही नहीं मालूम है सपा को कि सपा सरकार ने क्या किया और भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया। भारतीय जनता पार्टी ने वो काम किए हैं जो सपा सरकार ने खाली ऐसा नहीं है हम बिल्डिंग बनाते हैं तो ऐसा नहीं है गड्ढा खोदें नहीं खोदें, दो ईंटें रखें हम छोड़ दें, वो हमारी पार्टी ने नहीं।
ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, तो आपकी पार्टी ने नहीं किया है, वो कह रही है महिला सुरक्षा को लेकर बात करिए। हाँ, क्या कह रहे हैं, नाम बताइएगा पहले।
समाजवादी पार्टी अग्रवीर गुर्जर।
हाँ ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
मैं ये कह रहा हूँ समाजवादी पार्टी का काम था छः बजे के बाद लोगों का आवागमन बंद, भैंस चोरी का काम चालू, पंपसेट चोरी का काम चालू, डकैती चालू, गुंडागर्दी चालू, ये समाजवादी पार्टी का काम था। मैं समाजवादी पार्टी के नेता से पूछना चाहता हूँ, जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, माननीय योगी जी, माननीय मोदी जी ने जो लोग समूह गाँव और गाँव में नौकरी देखते हैं उनका क्या खत्म किया, इंटरव्यू खत्म कर दिया। ये लोग इंटरव्यू के नाम पर दलाली करते थे, पैसे लेते थे, उनको नौकरी देते थे, वो भी सैफई के तीन जिले एटा, इटावा, मैनपुरी के अलावा चौथे जिले को नौकरी देने का काम नहीं करते थे।
ठीक है, एटा इटावा मैनपुरी जिले को आपका जो विकास था वहीं पर आपकी विकास की बयार बह रही थी और कहीं नहीं बहती। ठीक है, एक चीज और पूछना चाहूंगा, इन्होंने जिक्र कर दिया एटा मैनपुरी का, इटावा का, इसको लेकर आपसे पूछना चाहूंगा कि आपसे लगा हुआ जिला है फर्रुखाबाद, ये बदायूं है, लेकिन जो विकास है वो वैसा नहीं दिखता जैसा मैनपुरी में दिखता है, जैसा एटा में दिखता है, जैसा इटावा में दिखता है, और उसका पूरा श्रेय वहां की पब्लिक जो है वो समाजवादी पार्टी को दे जाती है।
आपका कहने का आशय ये है कि जो मैनपुरी और सैफई में दिखता है वो यहाँ नहीं दिखता। निश्चित तौर पर uttar pradesh में सरकार जब समाजवादी की थी तो वो सरकार uttar pradesh की नहीं थी, वो मैनपुरी इटावा के ही जनपदों, तीन जनपदों की सरकार।
के कंपैरिजन में आपने कहाँ विकास किया, एक जिले का नाम बताइए।
नहीं, हर जगह पूरे uttar pradesh में समान तरीके से हमारी सरकार ने, आप देखिए पूर्वांचल एक्सप्रेस का उद्घाटन अभी हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने किया है। इतना 341 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेस वे अभी अभी उसका इनॉग्रेशन हुआ है।
ठीक है, चलिए एक्सप्रेस वे को लेकर बड़ी बातें होती हैं। एक्सप्रेस वे को लेकर एक चीज अच्छी है, एक चीज सुगम है कि कॉम्प्लिसिटी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आप रख लीजिए अपना लखनऊ आगरा, आप रख लीजिए पूर्वांचल, और आपके पास तो यमुना एक्सप्रेस वे है ही है। हाँ ठीक है, पूर्वांचल आपका है। पूर्वांचल को लेकर बड़ी लड़ाई है, वो कह रहे हैं कि सब हमने किया नब्बे प्रतिशत। हाँ
एक मिनट राजीव भाई, कोई एक ना एक कार्य बताएं uttar pradesh सरकार का जिसका शिलान्यास और उद्घाटन दोनों योगी जी कराए हों।
ठीक है, तो वो शिलान्यास करने पहुंचे थे, इन्होंने भी जिला जिला शिलान्यास करने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही पुलिस आई जेब में टोपी रख के भागते नजर आए। ये वीडियो भी देखी गई।
कौन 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 कब?
आप लोग, आप लोग
अब जो हमारी सरकार शिलान्यास होगा उसका उद्घाटन करने गए होंगे। उस पूर्वांचल पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का जो रोना रो रहा है इतनी देर से, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे की जमीन अधिग्रहण का हुआ अखिलेश जी के टाइम में, अप्रूवल हुआ अखिलेश जी के टाइम में, आपने क्या किया उसमें? आप वो बता दीजिए जो एक, आप वो बताइए जिसका शिलान्यास भी आपने किया, उद्घाटन भी आपने किया साढ़े चार साल में। आ, और सुनिए, उत्तर uttar pradesh uttar pradesh की सरकार अपनी आखिरी सांसें गिनते समय सिर्फ शिलान्यास और घोषणाएं कर रही है, लेकिन बचने वाली नहीं है अब की से, अब की से बचेंगे नहीं, uttar pradesh जनता माफ नहीं करेगी।
जो अगर वो विकास कर रहे हैं तो आप कह रहे हैं कि आपका विकास था वो दरअसल फीता काटने का काम कर रहा है, और जहां जहां खराबी है वो इनकी है।
कोई एक काम बताए
मतलब मीठा मीठा सब गप गप और कड़वा कड़वा थूक दई, वही वाली बात है।
ठाकुर साहब, कोई एक काम बतवाइए ना, एक काम बतवाइए।
नहीं, झांसी का कार्यक्रम भी दिखता है, कासगंज भी दिखता है, लखीमपुर खीरी भी दिखता है, सब दिखता है। लेकिन इसके साथ ही कांग्रेस पर आना चाहूंगा। कांग्रेस तीन दशक हो गए, 89 के बाद, 89 के बाद, हाँ ठीक है, उसके बाद से सत्ता का जो स्वाद है वो यूपी में चख नहीं पा रही है। समस्याएं कई आ सकती हैं, लेकिन कोर वोटर जो है वो तो दरक गया बिल्कुल ही। अब सबने आपस में थोड़ा थोड़ा बांट लिया। इस बार आई है तेजी लहर दिख रही है, ठीक है, अच्छा काम चल रहा है, सब कुछ ठीक है, लेकिन जो मुद्दे सपा के पास हैं, जो मुद्दे बीजेपी के पास हैं, वैसा कोई ठोस मुद्दा ट्रम्प कार्ड जैसा दिख नहीं रहा है। अभी मैं कृषि कानूनों पर भी आऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको लगता है कि जो इमोशनल कार्ड प्रियंका गांधी जी खेल रही हैं, जो इमोशनल कार्ड जहां जहां कोई घटनाएं हो रही हैं वहां पर प्रियंका गांधी जी सबसे आगे जा रही हैं, मिल रही हैं, फोटोज सामने आ रही हैं, मीडिया में दिखाई दे रही हैं, तो इमोशनल कार्ड के सहारे नैया पार लग पाएगी?
नहीं, इमोशनल कार्ड तो आपके कहने के अनुसार ठीक है, बट ऐसा है कि प्रियंका जी के आने के बाद कार्यकर्ताओं में भी एक ज-, आस जगी है कि हम 89 के बाद सत्ता में नहीं हैं और हम लोग उसके तरफ बढ़ रहे हैं। और प्रियंका जी के नेतृत्व में निश्चित रूप से सब पार्टियों को देख लिया है, सब पार्टियों को देख लिया 89 के बाद, लेकिन आज भी लोग कहने लगे हैं कि कांग्रेस का ही शासन अच्छा था।
ठीक है, कृषि कानूनों को लेकर थोड़ी सी हवाबाती बन रही थी आपकी, थोड़ा टेम्पो हाई हो रहा था, लेकिन कृषि कानूनों को तो वापस ले लिया उन्होंने। अब जो रहा सहा था वो भी चल बसा, अब क्या करेंगे?
नहीं देखिए, कृषि कानून में अगर संसद में कोई किसी ने आवाज़ उठाई, ना तो अखिलेश जी ने उठाई, ना मायावती जी ने उठाई, अगर आवाज़ उठाई तो राहुल गांधी ने उठाई, कांग्रेस ने उठाई, और कांग्रेस ही किसानों के साथ खड़ी हुई। देखिए, एक बात निश्चित रूप से मान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी का विकल्प
एक एक चीज क्लियर कर दिया, सॉरी टू इंटरप्ट यू, एक चीज क्लियर कर दिया, जब बीजेपी बैकफुट पर आई उसका क्रेडिट जो है वो आपका है, ना इसमें सपा का कोई रोल है ना ही बसपा का कोई रोल है।
नहीं, किसानों का किसानों का मुख्य रोल है, लेकिन कांग्रेस पार्टी उनके साथ खड़ी हुई लड़ी।
भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर मैं कहना चाहूंगा, कांग्रेस काम कर रही है केवल एक परिवार के लिए, सोनिया गांधी के लिए, बसपा काम कर रही है केवल मायावती जी के लिए, और आम आदमी केवल केजरीवाल के लिए काम कर रहा है, और ये एक परिवार केवल अखिलेश के लिए काम कर रही है। अगर देश के लिए कोई सोचता है तो भारतीय जनता पार्टी।
तो, तो भारतीय जनता पार्टी सोचती है। ठीक है, ठीक है, आऊंगा आऊंगा। आप कुछ कहना चाह रहे थे? ठीक है, कोई कह रहा था, आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये ये कह रहा था कि जो भी हैं सिर्फ यादव लेके आप देखेंगे तो रोड पे सिर्फ यादव ही दिखाई देते हैं, आपको कोई और दिखाई देता है? कहते हैं कि बीएसपी नज़र नहीं आ रही है। बीएसपी हमेशा उसमें रह के अनुशासन कभी नहीं करती अनुशासनहीनता, संविधान के दायरे में रह के ही अपना काम करती है। जिससे
देखिए, सड़क सड़क पर आना भी संवैधानिक है, सड़क पर आएंगे, प्रदर्शन करेंगे, वही विपक्ष की भूमिका है, उस पर भी रोल अहम है, रह जाता है। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं?
सर मैं जिला अध्यक्ष महोदय से बीजेपी के पूछना चाहूँगा <clears throat> कि ये कह रहे हैं कि चौड़ीकरण करते हैं, कहाँ का सर चौड़ीकरण हुआ बताएंगे सर, कौन सा रोड का हुआ?
ठीक है,
मैं मैं बता मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ हमारे ये बरेली से बदायूं बाईपास सांसद धर्मेंद्र यादव की देन, राजकीय मेडिकल कॉलेज सांसद धर्मेंद्र यादव की देन, डिग्री कॉलेज घंटाघर पे राजकीय सांसद धर्मेंद्र यादव की देन।
बता तो रहे, तोड़ फोड़ करके सब चौड़ीकरण कर दिया। हाँ, फिर भी चुनाव हरवा दिया ना आपने।
तो वो हार गए, वो तो लोकतंत्र है, हार जीत तो होती रहती है सर। लेकिन ये अब कह रहे थे चौड़ीकरण कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं सर, तो मैं इन्हें विकास अपना दिखाना चाहता हूँ कि हमारी समाजवादी सरकार में कितना विकास।
ठीक है, तो ये कह रहे हैं ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ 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 हाँ, बात, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप पर आओ, बिल्कुल बिल्कुल आप पर आओ,
ये विकास कह रहे हैं, धर्मेंद्र यादव जी का विकास मुझे पता है। उन्होंने बिजली की पाइपलाइन अंडरग्राउंड डलवाई अपने रिश्तेदारों को ठेका दे करके पूरे शहर में।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, अपने रिश्तेदारों को ठेका देते थे, अपने ठेकेदार, ठीक है जी, कहिए बात।
मेडिकल कॉलेज का मैं जवाब देती हूँ, ठीक है। धर्मेंद्र यादव जी ने मेडिकल कॉलेज का बोल रहे हैं कि मैंने उनने बनवाया, ठीक है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बोला कि नी खोद दो और ईंटें दो डाल दो, क्या बिल्डिंग बन जाती है? वो भारतीय जनता पार्टी ने पूरे काम किए, सारे अधूरे छोड़ दिए, वो भारतीय जनता पार्टी ने किए।
ठीक है, ठीक है, तो वो कह रही है जो आप बार बार कह रहे थे कि हमारे काम थे, उन्होंने कहा कि नींव आप खुदवाते थे, काम ये करवाते थे, तो फीता तो यही काटेंगे ना, आप टोपी जेब में रखकर भागेंगे, वो कह रही है।
मेरे रख नहीं टोपी तो लगी रहेगी परमानेंट, और टोपी वालों की सरकार आ रही है, ठीक है।
टोपी वालों की सरकार आ रही है, ये भी टोपी लगाए हैं भाई साहब, ये कह रहे हैं टोपी वालों की सरकार आ रही है। ये आप टोपी टोपी भाई भाई तो नहीं हो जाएंगे एन वक्त पर? हाँ हाँ ठीक है, आपको खुला मंच दे रहे हैं, आइए, दरवाजे खुले हैं।
मैं ये पूछ
बेचारे बेचारे कैसे आप लाचार क्यों बना देते हैं, बेचारे कह रहे हैं आपको।
ये मैं पूछ रहा हूँ, तमाम पार्टियों के लोग हैं, जनता यहाँ मौजूद है,
मेरे दो सवालों के जवाब दे दीजिए, उसके बाद अपनी बात रखिएगा। दो सवाल, इन्होंने कहा कि हमारे दरवाजे खुले हैं, संघर्ष कर रही है, छोटी छोटी पार्टियां हैं, और दूसरे शब्द में इन्होंने आपको बेचारा बोल दिया, इस पर दोनों पर जरा टिप्पणी करिएगा।
वो क्या कह रहे हैं इससे हम पे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ये लोकतांत्रिक व्यवस्था है, वो मैं पहले बोल चुका हूँ, यहाँ जनता मालिक है, जनता जिसको चाहेगी कुर्सी पे बिठा लेगी, जिसको चाहेगी बाहर।
चाय नाश्ता बहुत चलता है आप लोगों का साथ में, तो एन वक्त पे साथ तो नहीं आ जाएंगे?
नहीं नहीं,
नहीं, बिल्कुल नहीं।
आम आदमी पार्टी
नहीं, देखिए एक काम करिए, नेताओं को सुनिए फिर उसको लेकर जवाब दीजिए, ये चलना चाहिए। हाँ, वन टू
आम आदमी पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी, 403 सीटों पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे। हमारा किसी से कोई समझौता नहीं है, किसी से कोई समझौता नहीं है।
चार सौ तीन सीटों पर आप चुनाव लड़ेंगे। लोग कह रहे हैं कि संजय सिंह के अलावा कोई नजर ही नहीं आ रहा।
लोग कह रहे हैं, वो आप कह रहे हैं, लोग नहीं कह रहे हैं। वो आपका कहना है कि संजय सिंह के अलावा नजर नहीं आ रहा है। आज हर आदमी के दिल में आम आदमी पार्टी है, उसको अच्छी शिक्षा चाहिए, उसको अच्छा स्वास्थ्य चाहिए।
आप पूरा जिला देखिए और आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कहीं पर बता दीजिए आप विकास के नाम का वह भी दिख रहा हो आपको।
ठीक है, बड़ा उत्तेजित हो रहे थे हमारे सपा के नेताजी। हाँ
नगर में आप देखिए, ये बिल्कुल अन-, अ, अनर्गल बात कर रहे हैं। हर नगर जितने भी निकाय हैं सब में जोरदार तरीके से विकास, हमारी, हमारे जितने भी चेयरमैन हैं निश्चित तौर पर काम करने का बात ये बदायूं की करते हैं, तो बदायूं में आप जिस चौराहे में निकल के देखिए एक बार आप।
ठीक है, विकास जिस तरह आप निकल कर देखेंगे विकास दिखेगा, इनका ये कहना है। वो कह रहे हैं कि हमने सारे विकास कराए, इससे पहले आपकी सरकार थी, आप क्या कह रहे हैं कि हम ही ने करवाए?
मेरा ये कहना है उसमें कि ये सरकार में बैठे हैं, हमारे मित्र हैं सरकार के, नहीं नहीं आप सुनिए मेरी बात पर, और ये सरकार के जिलाध्यक्ष हैं, और जो क्वेश्चन आप लोग हमसे कर रहे हैं वो क्वेश्चन हमें इनसे करने चाहिए और जवाब इनसे लेना चाहिए।
दोनों पर टिप्पणी करेगा, बीजेपी पर भी सपा पर भी। हाँ,
मैं एक बात पूछना चाहता हूँ केवल, हमारे मित्र, हमारे मित्र नहीं, हमारे हमको ये जवाब दें, हमको ये जवाब दें कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जिनको सब लोग कहते हैं देश के, 2014 में जब उन्होंने पहली बार इस देश में शपथ ग्रहण की थी और उससे पहले जब चुनाव हुए तो बहुत बड़े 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 मुद्दों पर उन्होंने होर्डिंग पोस्टर लगा करके अपना प्रचार प्रसार किया और उन्होंने एक नारा दिया था।
आपको आपको दूर से प्रणाम करें जैसे आप कमरों में बैठकर प्रणाम कर रहे हैं। हाँ
उस समय हमारी स्मृति ईरानी जी थी, वो भी एक नारा दे रही थी, कह रहे थे कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार भाजपा सरकार।
ठीक है, अब यहीं पर आपको थोड़ा सा रोक के थोड़ा सा रोक के सवाल लेता हूं। आपने कहा कि जब ये बात करते थे बड़ी बड़ी, जब दूसरे लोग, तो जब बीजेपी विपक्ष की भूमिका में थी तो महंगाई की मार बहुत हुई, बीजेपी सरकार को लाना चाहिए, सिलेंडर लेकर घूमते थे, ठीक है, वो सब चीजें सही है। ये विपक्ष की भूमिका है। लोग कह रहे हैं आप विपक्ष की भूमिका में है ही नहीं, आप तो ना तो कहीं नजर आते हैं ना तो कहीं दिखते हैं। समाजवादी पार्टी सड़कों पर दिख रही है, ये सड़कों पर दिख रहे हैं, ये इनसे लड़ रहे हैं, आप लड़ भी तो नहीं रहे।
क्वेश्चन को मोड़ रहे हैं आप, क्वेश्चन को मोड़ रहे हैं, मेरी बात आप क्वेश्चन को मोड़े नहीं,
ठीक है चलिए, ठीक है चलिए, मैं कह रहा हूं बहुत महंगाई है, मैं कह रहा हूं बहुत महंगाई है, बहुत बेरोजगारी है, आप लड़ कहाँ रहे हैं इनसे?
मेरी मेरी बात सुनिए, नहीं हम कह तो रहे हैं ये लड़ाई तो है, ये लड़ाई तो है जो हम कह रहे हैं, ये जो जनता में जारी लड़ाई है, ये बंद कमरे में खुले में कह रहे हैं, खुले में खुले में कह रहे हैं, सड़कों पर खड़े, सड़क पर खड़े हैं भाई।
आप कहाँ लड़ रहे हैं इनसे? कहाँ लड़ाई है? अरे साहब, बंद कमरों में बैठकर या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर ये लड़ाई नहीं होती, लड़ाई सड़कों पर लड़ी जाती है। सड़कों पर कहाँ लड़ रहे हैं आप?
आप सुनिए बात को हमारी, हम तो ये पूछना चाह रहे हैं इनसे, ये अपनी जवाब दें पहले कि उन्होंने कहा कि हम युवाओं को रोजगार देंगे और एक वर्ष में दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे। मैं अपने मित्र से, भाजपा के जो अध्यक्ष हैं, उनसे पूछना चाहता हूं कि पाँच वर्ष सरकार उनकी केंद्र सरकार में तब रही, मैं यूपी में नहीं आ रहा हूं अभी, और उसके बाद इस देश की जनता ने आपको दोबारा सरकार दी है, तो छः छः साल लगभग शासनकाल हो गया, सातवां वर्ष चल रहा है। मैं ये पूछना चाहता हूं कि दो करोड़ के हिसाब से अगर छः वर्ष की लगाया जाए तो छः दूनी बारह करोड़ रोजगार हो गए। कोई इसका डेटा प्रस्तुत कर सके तो बताएं हमारे मित्र। ये।
ठीक है, आपका जो सवाल है उसका भी जवाब जो है आपको देना होगा, दीजिए जवाब, क्योंकि ये सवाल जो है दरअसल बड़ा छुप छुप के करते हैं आपसे, बड़ा प्यार और मासूमियत के साथ करते हैं।
कहाँ से आंकड़े ला रहे हैं साहब?
ठीक
इनके पास कोई आंकड़े ही नहीं है कि दो करोड़ देने की बात कही कि बारह करोड़ बनते हैं। निश्चित तौर पर 2014 में मोदी जी की सरकार आने के उपरांत पूरे देश का चौमुखी विकास हुआ है। हमने युवाओं को मौका दिया, हमने हर वर्ग के लिए, जहां तक किसान बिल की बात कर रहे थे तो हमने किसान बिल, हमारे प्रधानमंत्री जी की एक दूरदर्शी सोच थी, हम उनकी सुगमता के लिए बिल लेके आए, लेकिन हमने किसानों की भावनाओं को देखते हुए हमारी सरकार ने वो बिल वापस ले लिया।
ठीक है, माफी मांग कर वापस ले लिए।
नहीं, माफी नहीं, उनकी भावनाओं को देखकर, उनकी भावनाओं को समझते हुए हमने बिल
एक साल लग गई भावनाओं को देखते हुए, 700 किसानों की मौत हो गई, एक साल बाद समझ में आई, गाड़ी चढ़ गई, सब कुछ हो गया, एक साल लग गया।
नहीं नहीं, हमने उनकी भावनाओं को समझा, हम उनकी सुगमता को लेकर आए। निश्चित तौर पर
मुझे एक बात बताइए, आपने भावनाओं को समझा जब गाड़ी चढ़ा दी, आपने भावनाओं को समझा जब 700 किसानों की मौत हो गई, आपने भावनाओं को समझा जब सर्दी में गर्मी में किसान सड़कों पर पड़ा रहा, आपने भावनाओं को समझा जब दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद के लोगों को तमाम परेशानियां हुई, आपने भावनाओं को समझा जब हाईवे जाम रहे, आपने भावनाओं को समझा जब इतना सब कुछ हो गया।
हमारी हमारी सरकार, मैंने आपसे कहा, मैं मैंने आपसे मैंने आपसे कहा, मैंने कहा हम हम किसानों की सुगमता के लिए बिल लेकर आए, किसानों की दूरदर्शी सोच थी कि उनके भविष्य को देखते हुए हम किसानों का बिल लेकर आए।
प्रभु, आपको भावना समझते समझते काफी देर नहीं लगी। अब आप भावना जो समझे उसका हम क्या करें? चाटे चूमे बिछा के सो जाएं, करें तो करें क्या?
निश्चित तौर पर उनके उनके भविष्य को देखते हुए हमारी सरकार बिल लेकर आई और तीनों बिल उनके उनके भले के लिए बिल थे, लेकिन लगा उनको नहीं आया तो हमने वो बिल वापस लिए।
ठीक है, तो आप मतलब जो चाहते हैं मन से करते हैं। सुबह सो के उठे महाराज कहा नोटबंदी, तो चलो ताला काटो नोटबंदी। आप सुबह उठे महाराज बोले जीएसटी, तो चलो ताला फीता काटो चलो जीएसटी। सुबह सो के उठे महाराज बोले चलो कृषियों के लिए कानून बनाते हैं, ताला काटो फीता काटो चलो भैया अब कृषि कानून। एक साल लग गया जब आपको पता लगा कि किसान जो है सड़कों पर पड़ा पड़ा बेबस मर रहा है, तब आपको याद आई कि चलो ठीक है भैया। आपको तब याद नहीं आती जो जौनपुर में एक विधवा के बच्चे मर जाते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, क्यों? भूख की वजह से, खाने को रोटी नहीं थी, वो आपको नहीं दिखता। बस सुबह उठ के महाराज ने जो चाहा वो कानून के रूप में पेश कर दिया, थाली में परोस के जनता के सामने रख दिया।
सड़कों सड़कों पर जिसकी बात कर रहे हैं, सड़कों पर किसान नहीं है, एक एक बिल्कुल सुनियोजित तरीके सन, नहीं, मैंने ये नहीं कहा, जो सड़कों पर आप बात कर रहे हैं निश्चित तौर पर किसानों को मैंने पूर्व में भी कहा, भावनाओं को समझते हुए हमारी
हाँ ठीक है, कौन है? नहीं नहीं, सड़कों पर कौन है? आपने सड़कों पर किसान नहीं, कौन है?
नहीं, सड़कों पर जिनकी आप बात कर रहे हैं, जो गाजीपुर बॉर्डर पे बैठे हुए जो अब लोग हैं, वो सारी स्थिति आपके सामने है,
कौन है? नहीं किसान नहीं, चलिए कौन है?
सारी स्थिति है, सारी स्थिति आपके सामने है।
नहीं नहीं कौन है? एक
एसी
नहीं नहीं देखिए, अरे आप जिलाध्यक्ष साहब हैं, आप तो बड़ा स्पष्ट बातें रखिए, आप ये बताइए वो किसान नहीं है तो कौन है?
नहीं तो उसके जब हमें लगा तो हमने उनकी भावनाओं को समझते हुए वो हमारी सरकार
नहीं, आप जिनकी भावनाओं को समझे, आप कह रहे हैं वो किसान नहीं है, तो हमें इतना बता दीजिए बस, जनता है, मासूम है, मासूम सा सवाल है, वो कौन है?
बिल्कुल, मैंने कहा ना, हम मैंने कहा जो लोग एसी टेंट में है, कैसे ये ये विपक्षी पार्टियां कैसे फाइनेंस कर रही हैं उन लोगों के लिए।
ठीक है, ठीक है, इनका कहना है कि जो सड़कों पर थे वो विपक्ष के लोग थे, तो आप विपक्ष के सामने डर गए, घुटने टेक दिए, कानून वापस ले लिए।
नहीं नहीं, हमने किसानों की भावनाओं को समझते हुए, हमारी किसानों के हित में हमने ये बिल
आप कहते हैं किसान नहीं है, विपक्ष के लोग हैं, फिर कहते हैं कि किसानों का हित सोच के बिल वापस लिए, मतलब क्या है आपका टेक, क्या है?
नहीं टेक मैंने आपको हाँ नहीं, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं है।
खुद कंफ्यूज है।
किसानों की भावनाओं को समझते हुए नहीं, उनके भले के लिए हमारी सरकार नहीं, मैंने ये नहीं कहा वो नहीं किसान नहीं, मैंने ये कहा नहीं नहीं फर्स्ट बिल्कुल।
वो तो किसान है ही नहीं, आपने कहा वो तो किसान है ही नहीं। नेताजी फंस गए आप, नेताजी फंस गए। चलिए ठीक है, नेताजी फंस गए, लपेटे में आ गए नेताजी। चलिए ठीक है, आप बड़ा मुस्कुराते हैं, मंद मंद मुस्कुराते हैं। हाँ
अखिलेश जी जब से विजय रथ लेके निकले हैं,
नहीं, मैं वो ठीक है, अखिलेश जी जिंदाबाद, ठीक है, अखिलेश जी जिंदाबाद हो गया, ठीक है, आगे बोलिए, आगे बढ़िए। हाँ
किसानों की हक की लड़ाई अगर जेल जाने का काम करा है किसानों के हक में समाजवादी पार्टी के लोगों ने किया है।
अच्छा
समाजवादी पार्टी के लोग जेल गए, बदायूं में मैं जेल गया समाजवादी पार्टी के, ठीक है, मैं स्वयं बैठा हुआ हूँ किसानों के रजिस्ट्रेशन में जेल काटी मैंने तीन दिन की। और बाकी कांग्रेस है, बसपा है, इन लोगों में कोई सड़क पे आके रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, ये बात आप खुद ही एडमिट कर चुके हैं। आज ये बताइए, जब किसान बिल लाया गया था तो किसानों के हित में लाया गया था, अब वापस करा तो किसानों के हित में वापस किया। एक सेकंड, अभी आवाज आती है इधर से कि साहब खालिस्तानी है। भारतीय जनता पार्टी चुनाव आते आते शायद उन आ, किसानों को पाकिस्तानी ना कहते तो कम है।
ठीक है, जब शादी ब्याह में जाते हैं एक रसगुल्ला बचता है तो काफी लोग सामने होते हैं उस रसगुल्ले को गपकने के लिए। यहाँ पर जो किसान है वो रसगुल्ला है और सारी पार्टियां जो उसे गपकने के चक्कर में है। समाजवादी पार्टी के साथी हमारे कह रहे हैं कि वो कांग्रेस के नहीं है, कांग्रेस ने कुछ नहीं किया, सब किया हमने किया। कांग्रेस वाले मेरे जो नेताजी हैं मुस्कुरा के कहेंगे सब किया जो हमने किया किसानों के लिए। बोलिए नेताजी। हाँ
नहीं देखिए, जो कुछ किया किसानों ने किया, लेकिन उनके साथ जो भी लोग खड़े रहे, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो,
हाँ, मैं बोल रहा हूं, आप कहेंगे मैं, हम,
नहीं हम नहीं, मैं और हम की तो बात ही नहीं। मैंने सब, पहले भी आप पहले भी आपसे ये कहा कि आपने कहा कि मैंने कहा सबसे पहले किसानों ने शुरुआत की, लेकिन उनके साथ हम लोग खड़े रहे।
हम, ठीक है, बस हम, ठीक है, आप कहेंगे हम।
मेरा नहीं, मेरा ये मेरा ये मेरा ये कहना है इसमें, मेरा ये कहना है उसमें हम कमरे में रह के लड़ते रहे।
आप तो खड़े ही नहीं थे, कहीं थे ही नहीं आप। कमरे में लेके कौन सी लड़ाई लड़ेंगे? आपस में लड़ रहे हैं क्या? किनसे लड़ रहे हैं? पार्टी के अंदर लड़ रहे हैं। जितने विधायक थे सबको निकाल निकाल के पटोरा बनकर के बाहर कर दिया, सारे तो विधायक निकाल कर बाहर कर दिए। किनसे लड़ रहे हैं?
जो ये जो कह रहे थे किसान, सुनो मेरा सुनो तो आप, मेरी सुनो तो आप, मेरी बात सुनेंगे आप।
कमरे में बैठकर किनसे लड़ रहे हैं? अपने ही विधायकों से लड़ रहे हैं। कुछ बचे हैं, छह सात बचे होंगे। हाँ,
वो ये बात मैडम कह रही, मैं नहीं कह रहा हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो किसान बिल की बात चल रही है, जब किसानों ने धरना प्रदर्शन पर बैठने का जब काम किया, किसान धरना पर जब बैठ रहे थे तो यही भारतीय जनता पार्टी के तमाम लोग, अलग अलग नेता, कोई उनको खालिस्तानी कह रहा था, कोई उनको गद्दार कह रहा था, कोई उनको कुछ कह रहा था, कोई आतंकवादी बता रहा था।
उनसे सवाल मैं ले लूंगा, उनसे सवाल मैं ले लूंगा। आप क्या कर रहे थे आप बताइए, चुनाव नजदीक है, आप क्या कर रहे थे?
मेरी बात सुनिए, मेरे सुनिए तो आप, मेरी बात सुनिए तो आप पहले पूरी। और जब किसानों ने अपना हमेशा अनशन जारी रखा, वहां पर अपना संघर्ष जारी रखा, किसान झुके नहीं, टूटे नहीं। और uttar pradesh का जब चुनाव आया तो उन्होंने देखा कि अब हमारी सीट खटाई में जाने वाली है, तब तो इस बिल को वापस लेने का काम किया है।
ठीक है, जो आप जो ठीक है, ठीक है, जो आप सवाल कर रहे हैं ये सवाल जनता भी कर लेती है, सवाल हम भी कर लेते हैं।
किसान जवाब देगा इस बार आने वाले चुनाव
आपका रोल क्या है, आप कहाँ हैं?
हम किसान के साथ हैं।
अच्छा, आप किसान के साथ हैं। कैसे?
हर तरह से।
कैसे? सड़क पर दिखे नहीं, उनके साथ दिखे नहीं, एजिटेशन में दिखे नहीं, प्रदर्शन में दिखे नहीं।
हम आपसे पहले कह चुके हैं, यदि हम किसानों के साथ झंडे डंडे लगा करके जाते हैं तो लोग कहते हैं ये बीएसपी की भीड़ है, अगर और लोग जाते हैं कि ये दूसरी पार्टी अभी बस।
अच्छा, तो आप कहीं सड़क पर नहीं निकलते, वरना लोग कहेंगे तो बीएसपी वाले हैं।
हाँ, किसान अभी कह रहे थे लोग कि दूसरी पार्टियों के लोग थे, डरते नहीं है।
आप सड़कों पर नहीं निकलते, डरते हैं बीजेपी से, डरते हैं बीजेपी।
अभी हमारे भाई कह रहे हैं कि किसान नहीं है वो, वो बीएसपी के लोग थे, इस नहीं डरते नहीं है हम, इसीलिए उनके साथ झंडा ला किसान भेजे हमने, किसान गए हमने, हम भी किसान हैं, हमने भेजे लोग गाँव से गए।
आप कह रहे हैं ये लोग कहेंगे बीएसपी के लोग हैं, डरते हैं आप, डरते हैं आप। सड़कों पर क्यों नहीं आते? डर लगता है बीजेपी से, डर लगता है बीजेपी से। आप किसान हैं तो फिर ये अपना झंडा हटा के चुपचाप चले जाते हैं, उनके साथ एजिटेशन में शामिल होते। डर लगता है बीजेपी से, हाँ, डर लगता है बीजेपी से, तो फिर सड़क पर क्यों नहीं गए आप?
मैं पार्टी का प्रेसिडेंट भी हूँ, मैं पार्टी का प्रेसिडेंट भी हूँ, डरता नहीं हूँ मैं। आएंगे सड़क पे।
आएंगे अब तो भैया कानून वापस हो गए, देर हो गई भैया। चलिए ठीक है, मौज करिए, ठीक है, चलिए। हाँ, आपसे आपसे सवाल लेंगे। हाँ ठीक है, हाँ
सर मेरा सवाल ये है, जब लखीमपुर में किसानों को गा, गाड़ी से कुचला जा रहा था तब वो बीजेपी वाले कहाँ थे?
वो गाड़ी के अंदर बैठे थे,
गाड़ी के अंदर बैठे थे, फिर वो कुचल रहे थे और अब बोल रहे हैं कि नहीं नहीं हम किसानों के साथ हैं। ये कहाँ का न्याय है?
नहीं, उन्होंने कृषि कानून वापस ले लिया। लोग कह रहे हैं कि मास्टर स्ट्रोक खेल दिया। आप दस सेकंड में बात कहिएगा सिर्फ। हाँ
ये बोल रहे हैं कि किसानों उन्होंने भारतीय जनता पार्टी अंदर बैठी, भारतीय जनता पार्टी अंदर नहीं बैठी, वो असली किसान थे जो कुचले गए थे। बताइए मुझे, जो हमारा किसान था
नहीं, अरे madam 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 रुकिए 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 रुकिए, आपने आपने गलती से, आपने गलती से रुकिए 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 रुकिए, आपने गलती से एक बड़ा गलत स्टेटमेंट दे दिया। आपने कहा जो कुचले गए, जो कुचले गए वो असली किसान नहीं थे। मैडम, कुचला कोई भी जाए, असली किसान हो नकली किसान हो, वो मनुष्य तो है।
नहीं, मनुष्य है, हम कब नहीं कह रहे कि मनुष्य।
मतलब नकली किसान है तो कुचल देंगे।
सुनिए, जब किसानों का मुद्दा आ रहा है कि किसान, आप ये बताइए कि किसान कौन सा कौन सा काम किया,
ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
भाजपा को चलने का काम नहीं करती।
काम नहीं करती।
ठीक है, चलिए ठीक है, आप क्या कह रहे हैं?
इनका कहने का मतलब है कि वो किसान नहीं थे, वो किसान नहीं थे, वो आतंकवादी थे। कहने का मतलब तो यही है।
मारने का इनको लोगों को हुआ है।
भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों का कहने का मतलब ये है कि वो आतंकवादी हैं, इसका मतलब ये है ना कि वो आतंकवादी हैं।
वो भारत देश की जनता थी,
कहाँ बोला उन्होंने ऐसा? आप काहे बोल रहे हैं?
ये तो आप पूछेंगे ना, भारत देश की जनता थी या ना थी, वो भारत देश की जनता थी या नहीं थी?
तो कहने का मतलब तो यही है।
वो तो मैंने पहले ही बोल दिया कि गलत स्टेटमेंट दिया गया इनकी तरफ से। ठीक है जी, आप क्या कह रहे हैं? आप बताइए, आप बताइए।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अभी जैसे कि सुना जा रहा है कुछ लोग कह रहे हैं कि वो खालिस्तानी थे, इससे पहले भी लोगों ने कहा कि वो पाकिस्तानी थे, तो वो क्या घर में बैठे हुए किसानों के लिए बिल वापस लिया गया है? जो विरोध कर रहे हैं उन्हीं किसानों के लिए बिल वापस लिया गया है ना?
ठीक है, ठीक है, ये कह रहे हैं कि विरोध कह रहे हैं उन्हीं के लिए बिल वापस लिया गया। ठीक है,
उनको नहीं लिया गया।
इस किसानों की सोच, जब उनकी फसल काटी गई उसके बाद जब किसान फ्री हुआ तो उन्होंने कहा हम लोग गांव गांव हमारी पार्टी कार्यकर्ता घूम रहे हैं। अरे सुनो एक मिनट यार, रुको एक मिनट। किसान भारत किसान
रुक जाओ, रुक जाओ भैया, रुक जाओ।
किसानों की सच्ची हितैषी भारतीय जनता पार्टी है। 2017 में योगी जी के आने से पहले योगी जी ने
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए समय की समय की कमी के कारण रुकिए, रुकिए, थोड़ा सा रुकिए, एक स्टेटमेंट आपका लूंगा जी जल्दी।
सर मैं दिवाकर वर्मा एडवोकेट।
ठीक है, ठीक
मैं केवल मेरी पूरी बात थोड़ी थोड़ी दस सेकंड में मैं ये कहना चाह रहा हूँ सर, मोदी जी ने कल जब ये बिल वापस लिए थे तीनों, तो हर समय नकारात्मक राजनीति नहीं होनी चाहिए कि कोई आदमी हमेशा नेगेटिव ही बोलना है। आप उनके आप उनकी बातें सुनिए। उन्होंने ये कहा था कि मैं हम किसानों को समझाने में नाकाम रहे। उन्होंने नहीं कहा किसी बिल बेकार थे। वो आज भी इस बात पर भाजपा कायम है कि बिल बहुत अच्छे थे, किसानों के हित में थे वो, और इसीलिए इतने समय तक संघर्ष किया पार्टी ने कि हमको समझा पाए।
ठीक है, एक, एक ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक नैरेटिव और आ रहा है, एक नैरेटिव और आ रहा है, मैं आपसे ही इसको थोड़ा क्लियर कर लूंगा। ठीक है, एक नैरेटिव और आ रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह कहा कि बिल तो अच्छे थे लेकिन हम समझाने में दरअसल असफल हो गए, इसलिए हम वापस ले रहे हैं। कल को सीए और एनआरसी को लेकर आप जो बातचीत कर रहे हैं उसको लेकर रोड लोग सड़कों पर आ जाते हैं और बहुत ज्यादा विरोध होने लगता है, फिर आप क्या डरकर उनको भी वापस लेंगे? 370 के खिलाफ कल लोग सड़कों पर आ जाते हैं, हाहाकार करते हैं, प्रदर्शन करते हैं, झंडा बैनर लेकर सड़क जाम कर देते हैं 370 के खिलाफ, तो क्या आप दोबारा से उस पर कानून लाएंगे? ये जो सड़क पर लोग आ रहे हैं, इससे अगर डरकर आप पीछे हटकर ये कहेंगे ठीक है चलो अब हम इसको बैक ले रहे हैं, इसको हम वापस ले रहे हैं, ये मेरा सवाल नहीं, दरअसल आप ही के पार्टी के बीजेपी के लोगों का सवाल है।
ये जो कानून किसान बिल वापस लिया गया है, ये डरकर वापस नहीं लिया गया है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा हम किसानों को समझा समझाने में हम नहीं नाकामयाब रहे।
ठीक है, हम समझाने में नाकामयाब रहे। सीए और एनआरसी को लेकर जो आप बातचीत कर रहे हैं, इसको लेकर जो कानून बनाने की बात करें, जब इसको इंप्लीमेंट करेंगे विरोध होगा, फिर आप क्या कहेंगे कि हम वापस ले रहे हैं?
वहां तो कोई बात ही नहीं है। सीए और सीएए और एनआरसी की तो कहीं बात ही नहीं है कोई, वो तो सारी चीजें चल रही हैं।
कल तक कृषि कानूनों को लेकर भी आप ये कह रहे थे कि कोई बात ही नहीं है, वापस लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता।
निश्चित तौर पर अगर अगर बात नहीं थी तो इतने लंबे समय से ये ये था क्यों? निश्चित तौर पर बात चल रही थी। हमने कई बार उनको वार्ता की टेबल पर बैठाया, लेकिन वार्ता नहीं हो पाई उनसे। निश्चित
ठीक है, चलिए ठीक है, कार्यक्रम का समापन का समय है, क्लाइमेक्स का सीन है, पांच मिनट का समय है आपके पास भी और नेताजी के पास भी। आप सबसे एक लास्ट लास्ट कमेंट लूंगा, लेकिन उससे पहले जनता में अगर कोई बातचीत कहना चाहे, दस दस सेकंड के दस टेक, ठीक है, दस सेकंड, दस सेकंड से ज्यादा नहीं है।
पिछली बार जो सरकार थी सपा की, उसमें गन्ना माफिया पर्ची तक नहीं डालने देते थे, छीन लेते थे।
ठीक है, ठीक है,
मैं ये सपा वालों से समाज पूछना चाहता हूँ कि सपा वाले समाज पिछली मैं, पिछली बार मैनिफेस्टो में उन्होंने अठारह परसेंट मुस्लिम आरक्षण का वादा किया था, वो डकार गए बिल्कुल तरीके से।
तो अभी तो पर्ची आ रही है। इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ क्यों गुंडागर्दी कर रही है सपा सरकार?
एक और मुसलमानों को सिर्फ ई रिक्शा और।
सपा के नेताजी, जिलाध्यक्ष साहब, अध्यक्ष साहब, हाँ नगर अध्यक्ष साहब, हाँ
एक मिनट एक मिनट मेरा ले लीजिए। देखिए कहते हैं कि देखो कभी भी यानी कि स्कूल, अस्पताल, बिजली, पानी पे भाई इस पे बात होनी चाहिए ना।
योगी सरकार का बहुत अच्छा काम है, किसानों को फटाफट पर्ची आ रही है मोबाइल पे।
लड़ाई झगड़े तो होते रहेंगे, हमेशा लड़ते रहेंगे आपस में ये लोग, नेता लोग।
बदायूं को सड़कों पर निकल आओ, आपको खुद विकास दिखाई दे जाएगा।
लेकिन मेरी बात सुनिए एक मिनट, आप ये आप ये बताइए,
बदायूं को सड़कों पर निकल जाओ आप, आपको खुद विकास
सब सही है।
जल्दी दस सेकंड में, दस सेकंड, ज्यादा समय नहीं,
दिखाई दे जाएगा।
ये दस मिनट में, एक मिनट, दस सेकंड में, ठीक है।
दस मिनट में नहीं, दस सेकंड, हाँ
मोटरसाइकिल से निकलो, साथ पटक भी लग जाए।
जब पांच साल में दिल्ली में सरकारी स्कूल अच्छे हो सकते हैं, कहते हैं, मेरी बात सुनिए, तो यहाँ के बदहाल क्यों पड़े हैं स्कूल अस्पताल, सारे बदहाल ही क्यों पड़े हैं? ठीक है,
वो कह रहे हैं जमुना में झाग हो गए।
जमुना में झाग हो गए हैं।
मेरी बात सुनिए भैया, वहाँ के स्कूल देखिए और यहाँ के।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। जमुना के, यमुना के, यमुना के झाग में नहाइए, फिर दिल्ली के स्कूल देखिए, बात खत्म। हाँ बात खत्म। ठीक है, चलिए, आप में से कोई कुछ कहना चाह रहा हूँ? ठीक है, दस सेकंड, दस सेकंड। हाँ
मैं ये पूछना चाहूंगा सर, वो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए का है सर, जो पंद्रह।
ठीक है, पंद्रह लाख रुपए, पंद्रह लाख रुपए, पंद्रह लाख रुपए, सुई अटकी है पंद्रह लाख पर। ठीक है, हाँ,
भैया झाड़ू वाले ये कह रहे हैं, झाड़ू लगा के सपा बसपा कांग्रेस हटाइए, भाजपा लाइए।
अच्छा वही कह रहे हैं। ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए, ठीक है। हाँ,
जनता बाईस में दिखा देगी, जनता बाईस में दिखा।
सर नोटबंदी फ्लॉप की नोटबंदी फ्लॉप हो गई भाजपा की, कांग्रेस के मुद्दे फ्लॉप हो गए और जनता के लिए जो बसें बंद कर दी थी उस समय कोरोना काल में, उसमें जनता मर गई, बारह बारह किलोमीटर पैदल चल करके, वो भूलेगी नहीं।
कौन आ रहा है? ठीक है, हाँ,
2022 में हटा देगी भाजपा को नहीं, बसपा की सरकार आएगी इस बार।
किसकी सरकार आ रही है? बसपा की।
आएगी फिर भी बीजेपी, बीजेपी,
बीजेपी सरकार ऑक्सीजन देने का काम किया भारतीय जनता पार्टी ने, हजारों लोगों की।
चलिए, ठीक है, हाँ, ठीक है, ठीक है, हाँ, एक, एक, एक,
किसान सम्मान निधि कोविड में कोविड में भी निरंतर आई और जीरो बैलेंस के खाते में पाँच सौ रुपए
ठीक है, ठीक है, आप खड़े हो गए, इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, ठीक है, हाँ, बुलाइए, ठीक है, आखिरी, हाँ,
मैडम जी की एक बात पे कहना चाहता हूँ। एक बात मैडम जी ने कहा कि झाड़ू वाले कह रहे हैं कि सपा को, बसपा को और उसको हटाइए, बीजेपी को लेके आइए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, झाड़ू वालों की, झाड़ू वालों की ये अपनी खुद की करना कारनामे हैं। गरीब आदमी का बच्चा फ्री पढ़े, गरीब आदमी को बत्ती फ्री मिले, गरीब आदमी का घर चैन से चले। और भाई साहब कह रहे थे हमारे कि बदायूं के अंदर बत्ती बहुत बढ़िया आ रही है। कल रात छह बजे से सहसमान की बत्ती गायब है और अभी तक बत्ती नहीं आई है।
ठीक है, बत्ती बुझी है, बत्ती बुझी है, बत्ती बुझी है, बत्ती बुझी है। ठीक है, चलिए, हम अपने नेताओं से आखिरी आखिरी टेक लेंगे और बहुत शांति के साथ, इत्मीनान के साथ सुनिएगा कि उनके पिटारे में आपके लिए क्या है। कल को अगर ये चुन के आते हैं तो ये क्या कुछ कहेंगे, वो हम आखिरी आखिरी टेक ध्यान से सुनिएगा। आपके पास बदायूं सदर की जनता के लिए आप अगर उनसे एक वादा कर सकें दिल पर हाथ रखकर, तो क्या वादा करना चाहेंगे?
समाजवादी पार्टी दिल पे हाथ रख के नहीं, जो कहेगी जुबान से वही दिल में होगा। समाजवादी पार्टी ज़बरदस्त विकास करेगी, गरीबों के लिए, गरीबों के लिए गरीबी दूर करने का काम, रोजगार का, रोजगार का काम, और दस साल तक मुफ्त राशन, दस दस साल तक मुफ्त राशन, समाजवादी दस साल तक, दस साल, दस साल तक, जब दस साल तक मुफ्त राशन का कार्य बटेगा, विकास कार्य होंगे, बेरोजगार को रोजगार मिलेगा, नौजवानों को रोजगार मिलेगा, किसान आत्महत्या नहीं करेगा, गरीब आत्महत्या नहीं करेगा।
आप दबी जुबान के साथ बात कर रहे हैं। दस साल तक ज्यादा नहीं हो गया थोड़ा नेताजी? नेताजी थोड़ा ज्यादा हो गया। ठीक है, ये कह रहे हैं कि किसान आत्महत्या नहीं करेगा दस साल तक। नेताजी थोड़ा भावनाओं में बहकर बोल गए कि दस साल तक फ्री राशन, मौज करो सब। ठीक है, आप बताइए, आपका आइडिया चुरा लेते हैं हर बार बगल में बैठकर, फ्री फ्री करने लगे ये भी।
सारी पार्टियां चुरा रही हैं। आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद हम दिल्ली मॉडल, दिल्ली की तर्ज पे काम करेंगे। और जैसे हमारे जिलाध्यक्ष महोदय भारतीय जनता पार्टी ने अभी कहा था कि वो हंसी आती है, तो इस ये इतिहास गवाह है कि जिन जिन लोगों पे जो लोग हंसे हैं उसी ने इतिहास लिखा है।
ठीक है, ठीक है, हाँ आप करेंगे क्या? जल्दी से।
हम करेंगे दिल्ली मॉडल हमारा यहाँ लागू होगा, हर गांव में मोहल्ला क्लिनिक होगा और सरकारी स्कूल प्राइवेट से बेहतर करेंगे, सरकारी अस्पतालों को।
दिल्ली की तर्ज पर बदायूं को भी दिल्ली बना देंगे। ठीक है, आप बताइए।
मोदी
आपसे कह रहे हैं, सबसे पहले उस पर कर देता हूं, फिर पिटारे में क्या वो बोलिएगा। ये कह रहे हैं जो हंसते हैं बाद में वही रोते हैं। हाँ
मोदी सरकार और योगी सरकार ने जो विकास योजनाएं uttar pradesh और पूरे देश के लिए दी, मैं निश्चित तौर पर कह सकता हूं कि 2022 में हम 300 से अधिक सीटें जीतकर पुनः योगी जी के नेतृत्व में सरकार बनाने जा रहे हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं है।
ठीक है, ठीक है, आप बताइएगा आपके पास क्या है?
जिस तरह 2007 से 12 के शासन में बहन कुमारी मायावती ने चौमुखी विकास किया, सबसे बड़ा uttar pradesh के अंदर
अच्छा, एक चीज बड़ी दिलचस्प है, इसको कह देता हूं। सपा के साथी कहते हैं कि चौमुखी विकास हमने किया, बसपा के हमारे नेताजी कह रहे हैं चौमुखी विकास हमने किया, बीजेपी के जिलाध्यक्ष साहब कह रहे हैं कि चौमुखी विकास तो हमने किया। ये चार चार मुखी विकास करके बारह मुखी जो विकास करके बैठे हैं, और बदायूं में कुछ दिख नहीं रहा, क्या है? नहीं, अब ऐसा है ना कि बीजेपी का चश्मा लगा के देखेंगे तो कुछ और दिखेगा, बसपा का लगा कर देखेंगे तो कुछ और दिखेगा। और ठीक है, आप बताएंगे। हाँ ठीक है,
सबसे पहले uttar pradesh सरकार ने पूरे देश के अंदर, ऐसा नहीं कि केवल यूपी में, यूपी ऐसा प्रदेश है जिसमें सबसे पहले बहन कुमारी मायावती जो शहरी गरीब थे,
लोग कहते हैं कि सबसे पहले मूर्ति भी अपनी खुद ही लगवा ली।
वो अलग बात है, उसमें नहीं आइए, पहले विकास की बात कहिए आप, आप इसमें बीच में दूसरे इस बात का ही जवाब दूंगा मैं आपको कि सबसे पहले uttar pradesh में पूरे देश में बहन जी ने शहरी गरीबों को, जो खास तौर से ऐसे लोग थे जो किराए के मकानों में रहते थे, रिक्शा चालक थे या गरीब थे, मजदूरी करते थे, ऐसे लोगों को आलीशान बढ़िया मकान बना करके दो, दो रूम सेट, लेटरिन बाथरूम, बिजली फ्री देने का अगर किसी ने काम किया तो हमारी नेता बहन कुमारी मायावती ने किया, कोई नहीं दे पाया। और महिलाओं के लिए जो खास तौर से जो बच्ची पैदा होगी, जब पैदा होगी उसका एक लाख का बीमा हो जाएगा, जब वो बच्ची अठारह वर्ष की होगी उसको एक लाख सरकार के खाते से उसको मिलेगा। गरीब को देने का काम बहन कुमारी मायावती ने किया।
ठीक है, आपने कहा दो रूम सेट, दो रूम, दो, दो रूम सेट देने के बाद किया आपने, जो आपकी पार्टी से निकाले जाते हैं लोग वो कहते हैं कि दो दो करोड़ लेकर मैडम मायावती जी टिकट भी देती हैं,
और चौमुखी विकास की जो मैंने बात की, डॉक्टर भीमराव, सुनिए, डॉक्टर डॉक्टर नहीं, आप मेरी सुनिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर योजना के अंतर्गत अगर गांव में किसी ने विकास करने का काम किया, तेरह तेरह बिंदुओं पर आप चले जाइए इस जनपद के अंदर, अगर डॉक्टर अंबेडकर अगर योजना के अंदर गांव है तो गांव में तुम्हें तेरह बिंदुओं पर विकास मिलेगा, अस्पताल मिलेगा, गांव में स्कूल अच्छा मिलेगा, ऐसा ही विकास गांव में होगा।
और आपकी सरकार बनी तो ऐसा ही विकास दोबारा होगा। ठीक है, मिल गया, मिल गया आपका टेक मिल गया। ठीक है, अगर कांग्रेस की सरकार आती है तो आपके पिटारे में क्या है, झोली में क्या कुछ है जो निकाल कर आप बिखेर देंगे जनता के सामने?
देखिए, हम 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 लोग अभी गांव-गांव घूम रहे हैं सात प्रतिज्ञाओं को लेकर के कि मैं बच्चों के लिए स्कूटी फ्री, मोबाइल फ्री और महिलाओं के तीन साल सिलेंडर फ्री, किसानों का कर्जा माफ। और यह बात ये बात नहीं है कि हमने किया है। जब छत्तीसगढ़ में हमारी सरकार बनी, भूपेश महल जी बघेल जी ने जब शपथ ली तब सीधे जाके उन्होंने सबसे पहले किसानों का कर्जा माफ।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। लेकिन उससे पहले एक बात कहना चाहता हूं कि आखिरी टेक पर ज्यादातर नेताओं ने एक फ्री का झोला लेकर कोशिश की कि फ्री के झोले से फ्री फ्री चीजें बांट दें। ये अब आजकल के चुनाव में देखने को मिलता है कि फ्री को लेकर ज्यादा बातचीत होती है, लेकिन जनता, अगर मैं जनता से पूछूंगा तो जनता को मुफ्त कुछ नहीं चाहिए। आप शिक्षा दे दीजिए जो उसका अधिकार है, दे दीजिए, मुफ्त मत दीजिए। बिजली जो उसका अधिकार है दीजिए, मुफ्त मत दीजिए। आप जो उसको चाहिए संसाधन उसको वो दीजिए, मुफ्त मत दीजिए। ये मुफ्त का जो सिलसिला चल रहा है ये लोकतंत्र में चुनाव के लिए मुझे नहीं लगता कि ठीक है। कल को हर कोई कुछ भी फ्री में बांटने लगेगा और ये तो वही है कि आप पैसे बांटकर वोट ले लीजिए। ये फ्री की जो घटना है दरअसल वही है जो बिहार का पटना है। क्या आप कुछ कहना चाहते हैं?
जनता को निकम्मा बनाने की बात है फ्री देके।
केजरीवाल जी जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं, अब वो फ्री नहीं दे रहे।
बहुत ज्यादा प्रभावित है आप केजरीवाल जी से, ठीक है, बहुत ज्यादा प्रभावित है केजरीवाल जी से। ये बदायूं की पावन धरती से हमारा कार्यक्रम था जिसमें सभी नेताओं ने बड़ी शानदार और बड़ी अच्छी तरीके से हमारे सभी सवालों के जवाब दिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, और इसी के साथ साथ जो भी जनता है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार जोरदार तालियां हो जाए कार्यक्रम में शामिल होने के, जोरदार तालियां हो जाए। आपको बता दें कि बदायूं में हम मौजूद थे, यहाँ पर हमारा कार्यक्रम था माहौल गर्म है, जहां पर हमने जानने की कोशिश की कि दरअसल यहाँ पर मुद्दे क्या है और उन मुद्दों को लेकर हमने चर्चा की। इसी के साथ हम बता दें कि माहौल गर्म है कार्यक्रम में इसी तरीके से हम आगे बढ़ते रहेंगे। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। जितनी हमलावर समाजवादी पार्टी है बीजेपी के साथ, उतने हमलावर आप नहीं है। चुनाव बिल्कुल नजदीक है, अब प्रियंका गांधी बिल्कुल एक्टिव मोड में नजर आ रही हैं। थोड़ा सा पहले कर देते तो शायद कुछ हो सकता था। अरविंद केजरीवाल जी इससे पहले आईआरएस अधिकारी थे या किसी बिजली विभाग में कोई और पद में कार्यरत थे? ये बिजली कहां से मुफ्त बांटते रहते हैं आप झोला लेकर? पूर्व सांसद जी और जो पूर्व विधायक हैं, इनके बीच की जो लड़ाई है वो जनता के सामने है। जनता क्या समझे? व्यापारी वर्ग परेशान है, लोगों की रोजी रोटी तक आपने छीन ली, उनका रोजगार छीन लिया। क्या आप ऐसा क्यों नहीं करते कि जिन जिन को आपने नौकरियां दी हैं उनको दस्तावेजों को आप सार्वजनिक कर दीजिए, उनके नाम के साथ और क्या नौकरी मिली, किस पद के साथ?
किसान ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, शिक्षा मित्रों ने आत्महत्या करी सरकार में नहीं करी, बेरोजगारी को लेकर नौजवानों ने आत्महत्या करी नहीं करी।
कृषि कानूनों को लेकर थोड़ी सी हवाबाती बन रही थी आपकी, थोड़ा टेम्पो हाई हो रहा था, लेकिन कृषि कानूनों को तो वापस ले लिया उन्होंने। अब जो रहा सहा था वो भी चल बसा, अब क्या करेंगे? चाय नाश्ता बहुत चलता है आप लोगों का साथ में, तो एन वक्त पे साथ तो नहीं आ जाएंगे। आपको तब याद नहीं आती जो जौनपुर में एक विधवा के बच्चे मर जाते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, क्यों? भूख की वजह से, खाने को रोटी नहीं थी, वो आपको नहीं दिखता।
वो असली किसान थे जो कुचले गए थे, बताइए मुझे।
तब नकली किसान है तो कुचल देंगे।